Welcome to our channel Civil Inside. तो आज हम करेंगे design of flat slabs. तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है हमारा डीसीएस का, क्योंकि Flat Slabs में हमारे तीन तरह का हो जाता है। ये तीन क्वेश्चन हमारे इसमें सीधे सीधे बन जाता है, जो कि हम सारा कुछ करेंगे। तो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल Civil Inside को नहीं सब्सक्राइब करा तो अभी कर लीजिए। तो देखो Flat Slabs हमारा फर्स्ट लेक्चर है, थोड़ा सा ब्रीफ कर देता हूँ Flat Slabs वगैरह क्या होती है, क्या क्या चीज उसमें आती है। तो देखो सबसे पहले हम डेफिनेशन देख लेते हैं, Flat Slabs होती क्या है। सबसे पहले तो आपको ये चीज पता होनी चाहिए। A flat slab is a two-way reinforced concrete slab. तो two-way reinforced concrete slab है। स्लैब भी दो तरह की होती है, एक वन वे होती है, टू वे होती है, आपको पता है, सब लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएंगे, हमने डिस्कस कर रखे हैं। That usually does not have beams and girders. इनमें बीम्स और गर्डर्स नहीं होते। The loads are transferred directly to the supporting concrete column. The loads are transferred directly to the supporting concrete column. तो कहते हैं कि यार Flat Slab वो स्लैब होती है जो सीधा हमारी कॉलम पर हमारी होती है, ठीक है ना, कि मतलब हमारी कॉलम पर सिचुएटेड होती है। इसमें कोई भी बीम नहीं आएगा, कोई भी गर्डर कुछ नहीं आएगा, सिंपल एक कॉलम पर सिचुएटेड होती है जो कि सारा लोड हमारा कॉलम से उठाता है। तो वो वाली स्लैब हमारी Flat Slabs होती है। मोस्टली हमारी पार्किंग्स वगैरह में हमारी यूज होती है, जैसे हमारे पेट्रोल पंप्स की छत हो जाती है, वो सारी चीजें होती है, वो सारी हमारी Flat Slabs होती है। अब देखो Flat Slabs में ना तीन तरह की होती है, वैसे तो चार तरह की हम कह सकते हैं, चार कॉम्पोनेंट, लेकिन जो क्वेश्चंस हमारे बनते हैं वो तीन तरह में बनते हैं। कैसे? सबसे पहले हम बोलते हैं फ्लैट प्लेट बोल देते हैं। Flat Slab तो होती है लेकिन उसको हम फ्लैट प्लेट भी बोलते हैं क्योंकि वो सीधा कॉलम है। ये देखो, ये हमारी स्लैब होगी, ये चीज हमारी स्लैब है, ये हमारी स्लैब है और ये हमारा कॉलम हो गया, ठीक है, ये हमारा एक कॉलम हो गया। तो कॉलम पर सीधे सीधे खड़ी है, ठीक है, बस और कुछ भी नहीं है, कॉलम पर सीधा खड़ी है स्लैब। तो इसे हम फ्लैट प्लेट भी कहते हैं। इस पूरे को हम इसको हम एक फ्लैट प्लेट भी कह सकते हैं, स्लैब को हम फ्लैट प्लेट भी कह सकते हैं। तो ये चीज तो ऐसे होगी। अब, अब उसके बाद क्या होता है कि देखो इसके बाद मैं ये वाली चीज पर आऊंगा कि क्या होता है, एक ड्रॉप दे देते हैं। ड्रॉप ऊपर आपको दिख जाएगी, एक इमेज, रियल इमेज आपको दिख जाएगी जिसमें आपको ड्रॉप दिख रहा होगा, हल्का सा बट डेप्थ में होता है, ये वो भी रेक्टेंगुलर शेप में होता है, तो वो भी आप उसमें ड्रॉप ऐसे लगा सकते हो। तो ड्रॉप जो लग जाता है तो वो कुछ इस तरह आता है, तो उसका आप देख सकते हैं ऐसे क्रॉस सेक्शन कुछ हो जाता है। तो एक तरह का ये हो जाता है। ये हमारा फर्स्ट जो हम पढ़ेंगे, जैसे पहले पहले मैं आज के लेक्चर में हम फ्लैट प्लेट पढ़ेंगे, नेक्स्ट लेक्चर में हम पढ़ेंगे ड्रॉप। अब देखिए Column Head होता है। Column Head आप देख सकते हैं कुछ इस तरह, इसका भी आपको देखो रियल इमेज, सबकी रियल इमेज बहुत इजीली गूगल पर प्रोवाइडेड होती है, फिर भी मैं एक एक डाल रहा हूँ। देखो आप ऊपर देख सकते हैं Column Head की, तो एक Column Head होता है, लेकिन इसका Column Head का सीधे सीधे ऐसे क्वेश्चन नहीं आता। उसमें क्या आता है, हमारी तीनों कंपोनेंट्स हमारे मिक्स होते हैं इसमें। कैसे? देखो Column Head तो आप समझते हैं ऐसे होता है, सर्कुलर में होता है हमारा Column Head, हमेशा आपका ऐसे सर्कुलर में Column Head होएगा। अब इसमें कैसे चीज होती है ये देखो, अब इसमें आपको तीनों चीजें मिल जाएंगी और ये क्वेश्चन बनेगा और ये हमारा एक थर्ड क्वेश्चन होएगा। सबसे ज्यादा टाइम हम फर्स्ट क्वेश्चन में लगाएंगे, थोड़ा उससे क-, कम टाइम हमारा सेकंड पे लगेगा और उससे भी कम टाइम हमारा थर्ड पे लगेगा, क्योंकि यार जो समझने वाली चीज है ना वो आज सारी मैं समझा दूंगा। उसके बाद तो सिर्फ आपको एक एक चीज ही बतानी पड़ेगी कि यार ड्रॉप में क्या चीज आ जाती है और जब आपका Column Head आता है तो क्या चीज आ जाती है, बस बाकी सारे प्रोसीजर सेम रहता है।
पर आप देख सकते हैं इसमें देखो, आप अगर आप देखोगे ये हमारा देखो क्या है, पहले तो हमारे सर्कुलर कॉलम, ठीक है, उसका एक Column Head, उसका एक Column Head, और ये हमारे यहाँ पे ड्रॉप पैनल। तो ये हमारा ड्रॉप पैनल ये चीज होता है, हम इसको पैनल भी कहते हैं, ड्रॉप पैनल भी हो जाते हैं। ये चीज आपकी ड्रॉप पैनल होगी। बस ये चीज बहुत ईजी है Flat Slabs, बस थोड़ा सा कोड से ज्यादा देखना पड़ता है, इसलिए किसी किसी को मुश्किल लग जाती है Flat Slabs कैसे होता है। वैसे बहुत ईजी है, ठीक है। अब एक चीज तो होगी, एक चीज और दिखानी है मैंने आपको कि ना हमारी जो ये स्लैब होती है ना Flat Slab, इसको हम ना डिवाइड कर देते हैं पैनल्स में, ठीक है, डिवाइड करते हैं पैनल्स में या फिर कॉलम स्ट्रिप, मिडल स्ट्रिप, ऐसे हम कर देते हैं। कैसे आप सबसे देखो ये चीज एक ऐसे बनती है और ये डायग्राम बनेगा आपका, ठीक है। ये सिर्फ आपको समझाने के लिए नहीं, ये डायग्राम बनेगा, ये आपको समझाने के लिए था, ये सारा आपको समझाने के लिए था। ये डायग्राम आपका आंसर में भी बनेगा और कैसे बनेगा वो हम देखेंगे, ठीक है, आगे जब हम क्वेश्चन करेंगे। तो देखो इसमें क्या होता है कि एक कॉलम स्ट्रिप, कॉलम स्ट्रिप वो होती है जिसमें आपकी कॉलम सिचुएटेड होती है। देखो कॉलम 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 इधर से भी आया तो एक कॉलम स्ट्रिप, ये भी कॉलम स्ट्रिप। अब मिडल स्ट्रिप होती है जिसमें कुछ भी नहीं है, देखो ये मिडल स्ट्रिप होगी, ये मिडल स्ट्रिप होगी, तो इसमें कुछ भी नहीं है, ठीक है, इसमें बस आपका नॉर्मल होता है जो कि आपका एक तरह का इंटीरियर पैनल होता है। अब देखो इसमें पैनल जो होते हैं दो तरह के होते हैं, एक हमारा एक्सटीरियर पैनल हो गया, एक हमारा इंटीरियर हो गया, या तो एंड पैनल बोले या फिर एक्सटीरियर, और एक हमारा इंटीरियर पैनल हो गया। देखो इंटीरियर पैनल हमारा ये वाला हो जाएगा, जैसे ये, ये हमारा सारा इंटीरियर पैनल है एक, ये हमारा पूरा एक इंटीरियर पैनल है, ये हमारा पूरा एक इंटीरियर पैनल हो जाएगा, ठीक है। और बाहर वाला जो रह जाएगा वो सारा हमारा एक्सटीरियर हो जाएगा, ठीक है। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है, आपको समझ आनी चाहिए, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा इस इमेज में आपको क्लियर नहीं होया क्योंकि इसमें ना सिर्फ आपको एक इंटीरियर टाइप से ही दिखाया हुआ है, एक्सटीरियर कम दिखाया हुआ है। लेकिन जब आप, मैं आपको जब क्वेश्चन में कराऊँगा ना उसमें आप देखना बहुत अच्छे से आपको सब कुछ दिखाया हुआ है कि इंटीरियर। देखो अगर मैं आपको दिखाऊं वैसे तो ये हमारे क्वेश्चन में यूज होएगा, तो देखो ये वाला हमारा सारा इंटीरियर हो जाएगा, ये वाला सारा हमारा पैनल इंटीरियर हो जाएगा, ये वाले सारे बाहर वाले हमारे ये एक्सटीरियर है, ठीक है, ये सारे एक्सटीरियर है हमारे बाहर वाले। तो ये चीज तो हम चलो क्वेश्चन में करेंगे, लेकिन मैंने अभी आपको दिखा दी। तो इसमें देख सकते हैं सारा कुछ बस इतना सही है, Flat Slabs का बस इतना ही आपको याद होना चाहिए कि यार एक कॉलम स्ट्रिप और मिडल स्ट्रिप में डिवाइड होता है, और ये तीन तरह से कुछ इस तरह हमारे क्वेश्चन बन जाते हैं, या तो एक फ्लैट प्लेट होता है, या फिर ड्रॉप पैनल आता है, या फिर ड्रॉप पैनल प्लस हमारा Column Head आ जाता है। बस ये सारी चीजें इसमें Flat Slabs में होती है। अब इसका कोई प्रोसीजर वगैरह कुछ नहीं बनता, इसमें सीधा हम प्रॉब्लम करेंगे और सीधा आपको समझ आ जाएगा कि यार design of Flat Slabs कैसे होता है। तो देखो ये आ गया हमारा क्वेश्चन फ्लैट प्लेट, मैंने यहाँ पे ग्रीन से लिख दिया फ्लैट प्लेट, मतलब कि इसमें सिंपल बस कॉलम लगेगा। तो देखो डिजाइन ऑफ फ्लैट प्लेट, जब समझो अगर आपको क्वेश्चन आ भी आता है एग्जाम में कि फ्लैट प्लेट, तो घबरा मत जाना कि अरे फ्लैट प्लेट क्या होता है। तो इसलिए मैंने आपको पहले से बता दिया कि Flat Slabs जो हमारी होती है उनको फ्लैट प्लेट भी कहते हैं। जब हमारे यहाँ पे ना ही ड्रॉप लगा होता है ना ही हमारा Column Head लगा होता है, तो फ्लैट प्लेट। तो आपको डाल सकते हैं ऐसे क्वेश्चन की यार थोड़ा सा पजल करने के लिए ये कहाँ से आ गया, तो आपको ऐसे कोई भी डरने की जरूरत नहीं है। तो design of flat plate supported on column spaced at 5.5 metre in both direction. तो कहते हैं जो कॉलम स्पेस्ड है ना 5.5 मीटर इन बोथ डायरेक्शन। अगर मैं आपको दोबारा से इमेज दिखाऊं तो देखो आप देख सकते हैं ये पांच मीटर 5.5 मीटर हमारे दूर है एक दूसरे से। अगर आप इसको ऐड करोगे तो 2750, ठीक है, यहाँ से 2750 का हाफ प्लस हाफ, मतलब दो बार ऐड कर लो बस 2750, तो 5.5 से दो कॉलम हमारे 5.5 मीटर दूर है एक दूसरे से, ठीक है। ये यहाँ से 5.5 मीटर दूर है, यहाँ से भी दूर है, ठीक है। In both directions, in both directions कह रहे हैं, मतलब आपको पैनल साइज तो एक बार बता दिया कि 5.5 है।
The size of the column is 500 metre into 500 metre. तो जो भी कॉलम हमारे यहाँ पे हमारा रेक्टेंगुलर कॉलम है, सॉरी स्क्वायर कॉलम है, जिसमें 500 इंटू 500 का हमारा साइज है। And the impose load on the panel is 4 quintal per metre square, ठीक है, लाइव लोड हो गया एक तरह का। The height of each floor is 3.5 metre. जो हमारे यहाँ पे स्लैब जड़े तो उनकी हाइट हमारे बीच में क्या बता दी, 3.5 metre. The floor slab is expose to moderate environment. ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपको ये नॉमिनल कवर लेने में बताता है कि अगर लिखा हुआ है तो, अगर नहीं लिखा हुआ तो फिर तो आप एज्यूम कर लो, अगर नहीं तो अगर ये चीजें लिखी हुई है तो आप टेबल से देख के करोगे। टेबल 16 बनता अपना I S 456 का। Assume floor finishing load to be 1 kilometer, use M25 concrete and Fe415 grade steel. तो सारी चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है, हर एक का इसमें रोल आएगा, ठीक है। ये आपको क्वेश्चन आ गया। और इंपॉर्टेंट चीज क्या है आपके पास, I S 456 अभी आपके पास होना चाहिए जब आप ये वीडियो देख रहे हो, ठीक है। मैं तो चलो दिखाऊंगा लेकिन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आप उसमें मार्क करके रख सकते हो ना कोड में कि हाँ ये वाली चीज हमें करनी है, 1 2 3 डाल सकते हो कि स्टेप्स स्टेप्स ऐसे जाएंगे। तो देखो सबसे पहले हमने गिवन लिख दिया L one equal to L two equal to five point five metres. तो मतलब ये हमारी दोनों डायरेक्शन में हमारी यहाँ पे डायमेंशन सेम है। तो पैनल हमारे यहाँ पे 5.5 है, यहाँ पे 5.5 है, तो स्क्वायर पैनल हो गया एक तरह का। तो एल वन और एल टू फाइव पॉइंट फाइव। अगर आप देखोगे यहाँ पे ये हमारी एल वन होती है, ये हमारी एल टू होती है, ये दोनों इक्वल होगी, ये दोनों हमारी इक्वल होगी। सी वन हमारा देखो मैंने बस सिंपल वैसे सी वन लिख दिया, एक साइज लिख दिया पाँच सौ एम एम, ठीक है ना। वैसे तो five hundred into five hundred है पूरा साइज है, तो मैंने एक बार सी वन ले लिया। कॉलम एक का एक डायमेंशन कितनी है, 500 है, ठीक है, हमें काम आएगी आगे देखेंगे कैसे। और हाइट हमारी 3.5 मीटर्स है, ठीक है। अब देखो इसमें क्या है कि हर एक में मैं आपको कुछ नई नई चीज करवाऊंगा, तो जो इसमें मैंने जो चीज आपको यहाँ पे नहीं करवाई वो शायद नेक्स्ट में होगी, और जो इसमें करवा दी वो शायद नेक्स्ट में ना हो, ठीक है। तो ये आप देख के चलना कि मैं हर एक चीज कवर तो करवाऊंगा लेकिन बार बार रिपीट नहीं करूंगा वो चीजें। अब देखो step 1, select the thickness of slab. Step 1, select the thickness of slab. तो हम थिकनेस, स्लैब की थिकनेस, मोटाई कितनी है उसकी, हम वो देखेंगे अभी। तो देखो as per clause 31.2.1 and 24.1 of I S 456, ठीक है, बाद की बात हम बाद में करेंगे, पहले हम क्लॉज पर चले जाते हैं। तो आप भी एक बार खोल लो क्लॉज नंबर 31.2.1, ये आपको पेज नंबर 53 पर मिल जाएगा। तो देखो हम आगे देखो पेज नंबर 53 पर I S 456 2000 है हमारा। और देखो यहाँ पे क्लॉज नंबर 31.2.1, देखो थिकनेस ऑफ Flat Slab सीधा सीधा लिखी हुई है कि थिकनेस ऑफ Flat Slab कैसे निकलेगा। हमने भी यहाँ लिखा था select the thickness of slab. तो देखो क्लॉज नंबर ये कहता है the thickness of flat slab shall be generally controlled by consideration of span to effective depth ratio given in 23.2। तो कहता है कि यार थिकनेस ऑफ स्लैब कैसे निकलेगी, span to effective depth ratio निकलेगी। ये तो चलो ठीक है, मतलब कि आपकी span to effective depth ratio आपकी निकलेगी। अब देखो for slabs with drops conforming to 31.2.2, देखो स्लैब्स विद ड्रॉप्स आ गई, ये तो छोड़ दो, ठीक है, क्योंकि ड्रॉप्स तो है ही नहीं हमारा, तो हम ये वाला स्किप कर सकते हैं और हम सीधा इस पर आते हैं। Otherwise the span to effective depth ratio obtained in accordance with provisions in 23.2, ये अभी मैं दिखाऊंगा, यहाँ पे मैं लिखा हुआ 24.1 ये जो लिखा हुआ वो इसमें आएगा, Shall be multiplied by 0.9, ठीक है ना, शैल बी मल्टीप्लाइड बाय 0.9, ठीक है, 0.9 से वो मल्टीप्लाई कर देना जब आपकी Flat Slabs है, ठीक है ना, मतलब फ्लैट प्लेट है जब, मतलब कि जब आपके ड्रॉप्स नहीं है, ठीक है ना, ना ही आपका कॉलम हेड है, कुछ भी नहीं है, तब आपको 0.9 से मल्टीप्लाई कर देना है, वो चीज ये बता रही है। और आपको कहा है कि minimum thickness of slab shall be 125 mm, तो इससे तो ज्यादा ही होनी चाहिए, 125 mm से ज्यादा ही होनी चाहिए। तो हम एक बार हम 23.2 पे भी देख लेते हैं क्या हमें दिया हुआ है। तो देखो हम आगे 23.2 कंट्रोल ऑफ डिफ्लेक्शन, लेकिन हम ये चीजें नहीं चाहिए, ठीक है। आपको जस्ट आप पेज एक टर्न करोगे और आप देखोगे यहाँ पे लिखा है सॉलिड स्लैब्स, तो हम यहाँ पे देखेंगे, तो मैंने तभी यहाँ पे लिखा हुआ 24.1, वहां पे कोड में 23.2 लिखा है, लेकिन यहाँ पे हमें 24. देखो तो प्रोविजंस ऑफ 23.2 यहाँ पे भी लगती है for beams apply to slabs also. तो यहाँ पे देखो क्या लिखा हुआ है, for two way slabs of shorter span. तो यहाँ पे सिंपल आप देख लोगे, देखो हम सबसे पहले हम लेते कॉन्टिन्यूस स्लैब होती है, तो आपको पता ही है हम यहाँ पे कॉन्टिन्यूस स्लैब ही लेते हैं। तो एक कॉन्टिन्यूस स्लैब है यहाँ पे with mild steel reinforcement, the span to overall depth ratio given below may generally assume to satisfy vertical deflection limits for loading class up to 3 kilometre per metre square. ठीक है, ये चीजें यहाँ पे आपको दिया है कि सिंपली सपोर्टेड स्लैब्स 35 है और कॉन्टिन्यूस स्लैब आपकी 40 है। ठीक है, हम कहते हैं कि हमारी सारी स्लैब्स हमारी कॉन्टिन्यूस होती है, ये वाली जो हमारी Flat Slabs होती है हमारी कॉन्टिन्यूस होती है जब तक आपको यहाँ पे बोला ना हो। ठीक है, अगर आप ये बोले कि सिंपली सपोर्टेड स्लैब है, लेकिन यार वो सिंपली सपोर्टेड आपकी यहाँ पे नहीं आएगी, ठीक है, Flat Slab में नहीं आती, तो यहाँ पे आप सीधे से देखोगे तो कॉन्टिन्यूस स्लैब में आपकी 40 आ गई, कॉन्टिन्यूस स्लैब में आपकी 40 आई। लेकिन for high strength deform bars of grade F E four one five, तो हमें वही दिया use M twenty five concrete and F E four one five, F E four one five grade steel, वही चीज हमें दी हुई है। The values given above should be multiplied 0.8। ये मतलब जो पहले कोड कह रहा था जब हम 31.2.1 में था, उसमें उसने कहा था 0.9 से मल्टीप्लाई करते हैं, जो भी यहाँ पे वैल्यू ये वाली आएगी। और इन्होंने कहा है कि जब आपका 415 है तो आपको यहाँ पे 0.8 से मल्टीप्लाई करना है, तो मतलब आपकी तीन चीजें मल्टीप्लाई होंगी, 40 इंटू 0.8 इंटू 0.9, ठीक है ना, इजी है ना। देखो अगर आपके पास कोड है तो प्लीज अभी खोल लो, नहीं तो ऐसे समझ नहीं आएगा, ठीक है, क्योंकि मैं बार बार नहीं दिखाऊंगा आपको आगे पीछे, तो आपको सिर्फ समझा दिया। तो देखो 0.8 और 0.9 से मल्टीप्लाई करता हूँ, वही मैं लिखा। देखो L by D ratio with F E four one five steel क्या आएगी 0.9, जो कि आपको कोड में पहले बोला होता है 31.2.1 पर बोला होता है कि जब आपकी फ्लैट प्लेट है तो आपका 0.9 से मल्टीप्लाई हो जाना चाहिए। अब आपको कहा है कि जब F E four one five steel है तो आपका 40 के साथ 0.8 मल्टीप्लाई होना चाहिए, जिससे कि आपकी एल बाई डी रेशियो है 28.8, तो एल बाई डी रेशियो आपकी आ गई 28.8। अब उन्होंने कहा था मिनिमम इफेक्टिव डेप्थ कैसे निकलेगी, आपकी इफेक्टिव डेप्थ कैसे निकलेगी, span to overall depth ratio. तो यहाँ पे देखो स्पैन हमारा क्या था पूरा, यहाँ मैं लिखा 5.5, मैंने बताया स्पैन पूरा, तो 5.5 ये आते हैं स्पैन में हमेशा ये चीज आएगी जो भी आपको बताया होगा कितने पे आपका है पैनल पूरा आपका कितना है, तो 5.5 तो मैंने 5500 एमएम में कर दिया। डिवाइड बाय देखो एल बाई डी रेशियो, तो एल बाई डी रेशियो यहाँ पे 28.8 आई, तो यहाँ से आपका 190 एमएम आ गई, मिनिमम इफेक्टिव डेप्थ आ गई 190 एमएम, जो कि आपकी मोर देन 125 एमएम होनी चाहिए थी और यहाँ पे हुई भी है, तो मतलब ये हैंस ओके। तो minimum effective depth small D आपका 190 एमएम आ चुका है, ठीक है, ये आपकी मिनिमम है, अब इससे ज्यादा भी ले सकते हो, ठीक है, 190 है तो 200 भी ले सकते हो, 210 भी ले सकते हो, पर ज्यादा भी मत ले लेना क्योंकि हमने अभी इसकी ओवरऑल डेप्थ भी निकालनी है। तो देखो अब आता हमारा Now assuming 12 mm dia bars, हमने एज्यूम कर लिया 12 एमएम डाया बार्स ले लिए और नॉमिनल कवर 30 एमएम। ये कैसे आया? देखो ये हमारा, हमारा टेबल, इसको मैं बोलूँगा टेबल 16, ठीक है, ये टेबल 16 से आया है और ये मॉडरेट कंडीशंस के लिए आया है। यहाँ पे लिखा हुआ था, मैंने कहा था कि अगर आपको लिखा हो तो आपको वैसी लेनी है। The floor slab is expose to moderate environment. अगर आप मॉडरेट एनवायरनमेंट पर आओगे, अगर मैं आपको दिखाऊं यहाँ पे टेबल 16 पर, तो आप देखो कि मॉडरेट एनवायरनमेंट के लिए आपका नॉमिनल कवर कितना आता है, 30 एमएम आता है। तो हमने यहाँ पे 30 एमएम ले लिया, तो टोटल डेप्थ आपकी क्या आएगी, 190 प्लस 30 प्लस 12 बाई 2। ठीक है, सारी चीजें आपको पता है। यहाँ पे तो मुझे टाइम ज्यादा लगाने की जरूरत नहीं ना, ये तो बहुत इजीली आपको समझ आना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे आपका ये आ गया, तो डी इक्वल 226 एमएम आ गया। तो मैंने क्या कर दिया, डॉप 225 एमएम ये ले लिया, ठीक है, और इसके अकॉर्डिंग मैंने अपना ये सेट कर दिया। तो डी हमारे यहाँ पे क्या आ गया, इफेक्टिव डेप्थ हमारी 189 एमएम, ठीक है, हमारी ओवरऑल भी निकल गई, अब इफेक्टिव भी निकल गई, ये भी ठीक है, ठीक है, सारी चीज निकली। अब आता है देखो width of column strip is equal to width of middle strip is equal span by 2। अब देखो इसमें ना दो चीजें होती है, अगर तो आपका L one by L two अगर आपका सारा ही इक्वल दिया हो तो आपको सिंपल डिवाइड बाई 2 कर देना है। अगर ये चीजें नहीं होती तो आपको 0.25 इंटू एल वन करना होता है, ठीक है, एक साइड की आप 0.25 ले सकते हो। और वो चीजें ना आपको थोड़ा एंड में बताऊँगा क्योंकि अभी वो चीजें है नहीं, वो आपको नेक्स्ट टू नेक्स्ट लेक्चर में सारा डिस्कस करूँगा कि अगर आपकी एल वन एल टू अलग अलग होती हैं तो इसमें क्या फॉर्मुलाज होते हैं। क्योंकि ये वाली जो सारा फॉर्मेट है ना ये बहुत पुराना हो गया। आजकल क्या करता है, सीधा डायरेक्ट करते हैं width of column strip is equal to width of middle strip is equal to span by 2, बस सिंपल सीधा सीधा करते हैं और आपके यहाँ पे विड्थ वगैरह सारे निकल जाते हैं। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, देखो 5500 डिवाइड बाई 2, तो यहाँ पे हमारे क्या आएगा 2750, ये आपका क्या था स्पैन था, पूरा पैनल साइज था, तो यहाँ पे 2750 एमएम आ गया। Width of column strip is equal to width of middle strip, ये मैं आपको दिखा भी देता हूँ एक बार, आप देख सकते हैं। देखो कॉलम स्ट्रिप की विड्थ कितनी होगी 2750, मिडल स्ट्रिप की विड्थ 2750, और इधर से भी यही हो जाएगा 2750, 2750, 2750, ठीक है, सारी चीजें ऐसे होगी। अब ये चीज तो यहाँ तक होगी। अब हम देखते हैं स्टेप 2 हमारा यहाँ पे क्या होगा। तो देखो आगे हमारा स्टेप 2 कैलकुलेट द लोड्स। अब सारे लोड्स हम कैलकुलेट कर रहे हैं और इसमें भी एक दो नए फॉर्मुलाज आएँगे आपके लिए जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और ये कोई कोड वगैरह में लिखे होंगे, ये मोस्टली बुक्स में ही होते हैं, ठीक है, जरूरी नहीं कि हर चीज कोड में। देखो जो फॉर्मुलाज होते हैं ना वो मोस्टली हमारे बुक्स वगैरह में होते हैं, लेकिन जो आपके ये देते हैं ना चीजें, जो हमारे क्राइटेरिया देता है कि मिनिमम क्या है मैक्सिमम क्या है, ये सारी चीजें मोस्टली हमारे कोड बताता है, ठीक है, ये प्रोविजन हमारे कोड देते हैं, लेकिन फॉर्मुलाज हमारे बुक्स वगैरह भी दे देती है। तो देखो सेल्फ वेट सबसे पहले हम कैलकुलेट द लोड करते हैं, सारे लोड्स हम एक बार लिख लेते हैं। तो सबसे पहले तो सेल्फ वेट, ये हमेशा याद रखना, कभी भी लाइव लोड डेड लोड कुछ मत लो, हमेशा सबसे पहले सेल्फ वेट ले लो। मतलब ये हमारा डेड लोड ही होता है, लेकिन हमेशा सेल्फ वेट बोलो, हमेशा सेल्फ वेट बोलो। तो सेल्फ वेट ऑफ स्लैब हमारा क्या आएगा, देखो क्या फॉर्मूला आपको पता है, B into D into RCC unit weight, ज्यादा चीजें पता है। तो देखो यहाँ पे बी आपको पता है हमेशा हम अज्यूम करते हैं, तो बी हमेशा यहाँ पे हम अज्यूम करते हैं थाउजेंड एम एम करते हैं, तो ये हमारी मीटर्स में होगी, तो one into zero point two two five, हमने डी हमने पूरा लिया था overall depth two twenty five M M, तो zero point two two five into twenty five हमारा आरसीसी यूनिट वेट हो जाएगा। तो यहाँ से आपके five point six two five kilometre पर मीटर स्क्वायर यहाँ से आ गया, ये हमारा एक तरह का डेड लोड ही हो गया।
नेक्स्ट आता है देखो इंपोज लोड तो इंपोज लोड आपको फोर किलोमीटर पर मीटर स्क्वायर दिया था क्वेश्चन में। फिनिशिंग लोड आपको वन किलोमीटर पर मीटर स्क्वायर दिया था। तो हमने सारी चीज़ें ऐड करी तो आपका टोटल डब्ल्यू क्या आ गया? Ten point six two five kilometre per metre square तो टोटल आ गया, ठीक है? तो वर्किंग लोड आ गया। अब हम फैक्टर लोड निकालेंगे। तो डिज़ाइन फैक्टर लोड हमारा क्या डब्ल्यू यू और आपको पता है फैक्टर ऑफ़ सेफ्टी क्या होता है? वन पॉइंट फाइव तो वन पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई करते तो फैक्टर लोड आ जाता है। तो वन पॉइंट फाइव से हमने मल्टीप्लाई किया तो टेन पॉइंट सिक्स टू फाइव तो fifteen point nine four kilometre per metre square आ गया, ठीक है? सारी चीज़ें मैं इसलिए जल्दी जल्दी करा रहा हूँ कि बहुत ईजी है, ठीक है? मतलब कि हम करते आ रहे हैं यार, ये तो डिज़ाइन ऑफ़ कंक्रीट Structures में हम सारी चीज़ें करते आ रहे हैं तो यहाँ पे ज़्यादा समझाने की ज़रूरत नहीं है ये सारी चीज़ें। अब बात है देखो clear spacing between the columns अब देखो clear spacing between the columns मतलब ये एल एन तो एल एन देखो ये चीज़ होगी क्लियर स्पेसिंग मतलब यहाँ से लेके एंड टू एंड आपका यहाँ पे होना चाहिए, ठीक है? एंड टू एंड होना चाहिए। अब देखो अब इसमें क्या आएगा L N equal to L one minus C by two minus C by two या तो आप सिंपल लिख सकते हो देखो L one minus C one ठीक है? या तो आप यहाँ पे लिख सकते हो देखो L one minus C one मतलब जो मैंने यहाँ पे लिखा था, यहाँ पे नोटेशन दी थी मैंने C by two minus C by two अब ये चीज़ देखो क्या होगी। अब देखो आपको देखो ये पूरा डिस्टेंस पता है, ठीक है? आपको यहाँ से लेके यहाँ तक का आपको डिस्टेंस पता है कितना दिया हुआ है? Five point five metres five point five metres दिया है ना फाइव फाइव डबल जीरो तो आपको देखो कॉलम का भी पता है, कॉलम का आपको कितना है? देखो यहाँ पे पाँच सौ एमएम दिया हुआ है, ये भी पाँच सौ एमएम दिया हुआ है। तो 500 का अगर हाफ़ करोगे तो यहाँ इतना रह जाएगा और इतना को अगर इसमें से माइनस करोगे तो यहाँ तक का डिस्टेंस आ जाएगा, ये यहाँ तक का आ जाएगा, ठीक है? यहाँ से यहाँ तक का आ जाएगा और ऐसे हमारा सेम यहाँ पे करेंगे तो ये तो हमारा एल एन हो गया और यही हमारे यहाँ पे एल एन हो जाएगा। तो वही हमने यहाँ पे चीज करी है। तो एल वन पूरा हमारा एल कितना था देखो यहाँ पे फाइव पॉइंट फाइव था, minus zero point five by two minus zero point five by two, तो यहाँ पे फाइव मीटर आ गया। देखो जो मैं क्वेश्चन करा रहा हूँ मोस्टली यही आ सकता है एग्जाम में, ये बहुत इंपॉर्टेंट तीन क्वेश्चन कराऊँगा जो कि सीधा सीधा एग्जाम में यही भी आ सकते हैं, तो प्लीज अच्छे से देख रहे हैं सारी वीडियो। देखो five point five minus zero point five by two minus zero point five by two equal to five metres. ठीक है, कुछ भी ज्यादा चेंज, ज्यादा ज्यादा वैल्यू चेंज हो सकती है और कुछ नहीं चेंज होता, सारा मेथड यही सेम रहेगा, तो इसलिए इसका design procedure कुछ भी नहीं बनता, सीधा क्वेश्चन करो और आंसर निकालो। तो यहाँ पे फाइव मीटर्स आपकी एल एन आ गई जो कि clear spacing between the columns आ गई। तो total design load on the panel का आपका देखो फॉर्मूला क्या आता है, W capital W is equal to small W U, जो कि आपका देखो फैक्टर लोड होता है, factor load into L N into L two. L two और एल वन हमारा सेम था तो फाइव पॉइंट फाइव, तो यहाँ पे दिक्कत होनी नहीं चाहिए कोई भी। तो वैसे हमारे फॉर्मूला होता है, ठीक है, अगर आपको अलग अलग आते हैं तो एल वन एल टू ऐसे आप यहाँ पे लिख सकते हो, ठीक है। तो total design load of the panel आपका क्या आता है, W U into L N into L two. ये याद रखने चीजें वाली चीज है, ठीक है, मतलब आप कोड में भी लिख के रख सकते हो, कहीं साइड में पेंसिल से हल्का सा लिख लेना ताकि आप एग्जाम वगैरह में मत बोलो, लेकिन वैसे ऐसे लाउड नहीं होता, लेकिन आप पेंसिल से हल्का सा कहीं साइड पे लिख लेना। तो W U into L N into L two, तो डब्ल्यू यू आपका यहाँ पे फिफ्टीन पॉइंट नाइन फोर आया था फैक्टर्ड लोड, और यहाँ पे फाइव एल एन अभी हमने निकाला और एल टू आपका फाइव पॉइंट फाइव तो यहाँ से डब्ल्यू क्या आ गया? मतलब आपका पूरा डिज़ाइन लोड क्या आ गया? Four three eight point three five kilo newton तो total design load on the panel पूरे पैनल पर आपका यहाँ पे कितना लोड आएगा? Four thirty eight point thirty five sorry three point three five kilo newton ये लोड आ गया मतलब कि आपका डिज़ाइन लोड आ गया। अब हम बेंडिंग मोमेंट भी निकाल लेते हैं इसी से। तो देखो आगे step three calculate the bending moments बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्टेप है। मतलब कि आपको पूरा Flat Slabs का जो भी आपको कुछ समझने वाला है ना मतलब कि जो उसकी जान रखती है ना Flat Slab की, वो स्टेप थ्री है। हर एक में आपका स्टेप थ्री आएगा मतलब कि शायद नेक्स्ट में हमारा स्टेप फोर हो जाएगा। लेकिन जो स्टेप थ्री मतलब ये वाला है ना कि कैलकुलेट द बेंडिंग मोमेंट से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यही हमारे पूरी नींव रखेगा हमारी Flat Slabs के लिए। अगर आपको ये स्टेप समझ आ गया ना, और ये मैंने उठाया भी ऐसा है जिसमें आपका सब कुछ कवर हो जाएगा, थोड़ा लेंथी हो जाएगा ये, लेकिन सब कुछ कवर हो जाएगा, जिससे कि आपका ना ये पूरा क्लियर हो जाएगा Flat Slab. आपको कोई डाउट आएगा ही नहीं कभी। आप कमेंट्स में भी ना आपको कोई डाउट लिखने का मौका ही नहीं दूँगा, ठीक है ना। आप बस ये लिखोगे सर बहुत अच्छी वीडियो बनी, या फिर सर हमको अच्छे समझ आ गया, लेकिन आप डाउट तो कोई लिख ही नहीं पाओगे, ठीक है। ज्यादा से ज्यादा कैलकुलेशन मेरी ऊपर नीचे हो सकती है कि मैं अप्रॉक्स चलता हूँ बस, और इससे ज्यादा कोई फर्क नहीं पड़ेगा। देखो अब कैलकुलेट द बेंडिंग मोमेंट तो हमारे क्लॉज नंबर 31.4.2.2 बताता है, तो हम देख लेते हैं वो क्या बताता है। तो देखो 31.4.2.1 बताता है हमारा यहाँ पे, सॉरी 2 पे आते हैं हम, 31.4.2.2 the absolute sum of the positive and average negative bending moments in each direction shall be taken. मतलब इसमें ना क्या होता है कि पॉजिटिव भी होते हैं नेगेटिव भी होती है, पॉजिटिव भी होती है और नेगेटिव भी होती है, लेकिन जो पूरा सम निकालता है ना, पूरा हमारा एब्सोल्यूट सम निकलता है, वो कह सकते हैं M naught equal W L N by eight, M naught equal W L N by eight. और देखो बहुत ही इजीली निकल जाएगा यहाँ से, कैसे आपको सारी वैल्यूज दी हुई है तो बहुत इजीली है, बस आपको मैंने बता दिया कहाँ से उठाया मैंने ये डब्ल्यू एल एन बाई एट और एक कैपिटल डब्ल्यू जो भी हमने अभी निकाला था, कौन सा हमने निकाला था यहाँ पे डिजाइन लोड पूरा हमने निकाला पैनल पे four thirty eight point three five kilo newton. तो यहाँ से आपका देखो क्या आएगा डब्ल्यू एन बाई एट, तो डब्ल्यू इंटू एल एन हमने फाइव निकाला था क्लियर स्पेसिंग डिवाइड बाई एट, तो यहाँ से एम नॉट आ गया two seventy three point nine seven kilo newton metre, ठीक है। एम नॉट हमारा two seventy three point nine seven kilo newton metre आ गया। ये चीज तो आ गई, बहुत ही इजीली आ गई, लेकिन अब इसके बाद शुरू होता है जो आपका मेन चीज है। कैसे, तो देखो ये हमारा क्लॉज नंबर बताता है 31.4.3.2। देखो सबसे पहले ना आपको एक बार क्वेश्चन दिखाता हूँ, तब आपको समझाते हैं ये चीज। तो देखो ये था आपका क्वेश्चन। देखो अब इन्होंने सिंपल कह दिया कि डिजाइन ए फ्लैट प्लेट, ठीक है। अब यहाँ पे ना चीज लिखी होती है, देखो या तो आपको लिखा होगा design interior panel, interior, exterior, ये सारी चीजें लिखी होती है, ठीक है, लेकिन यहाँ पे कुछ भी नहीं लिखा हुआ। वैसे मोस्टली देखो मैं आप सारी चीजें आपको कराऊँगा, मैंने बताया ना कि हर एक क्वेश्चन में आपका देखो तीन क्वेश्चन होंगे, तीनों में हर एक चीज बता दूँगा आपको। तो इसमें मैंने क्या चीज करी है कि इसमें ना ही हमने इंटीरियर लिखा, ना ही हमने एक्सटीरियर, कुछ भी नहीं लिखा, मतलब आपको दोनों चीजें निकालनी है, ठीक है। मैंने मुश्किल से मुश्किल डाल दिया कि लंबा हो जाएगा पूरा, लेकिन आपको ये होता है कि इंटीरियर भी कैसे निकलता है हमारा, एक्सटीरियर भी हमारा सारा कैसे निकलता है। अब जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, जो हमारा पार्ट टू इसका बनेगा, तो उसमें देखना डिजाइन इंटीरियर पैनल लिखा होगा, तो सिर्फ हम इंटीरियर के फॉर्मुलाज लिखाएंगे। अभी हमारे, अभी मैं आपको दिखाऊंगा जिसमें हमारे इंटीरियर के भी आते हैं और हमारे एक्सटीरियर के भी फॉर्मुलाज वगैरह सब आते हैं। लेकिन इसमें मैंने क्या करा, कुछ भी नहीं लिखा। जब आपको मैं वही बताना चाहता हूँ, जब आपको कुछ भी ना लिखा हो ना, तो आपको दोनों चीजें निकालनी होती है, इंटीरियर पैनल के लिए भी निकालनी होती है और एक्सटीरियर के लिए भी निकालनी होती है। अगर यहाँ पे मेंशन हो इंटीरियर है तो ठीक है, इंटीरियर का निकालो खत्म करो, फिर तो बहुत ईजी हो जाएगा। लेकिन अगर आपको बोले कि कुछ भी नहीं बोला या फिर बोल दे कि इंटीरियर एक्सटीरियर दोनों के निकालो, तो आपके लिए थोड़ा लेंथी हो जाएगा, थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। और वो कैसे मुश्किल होगा वो भी हम देखते हैं। तो देखो हम सबसे पहले क्लॉज पर ही आए थे, ठीक है, बाद में हम ये डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम क्लॉज पर आते हैं। देखो क्लॉज नंबर हमारा आ जाएगा 31.4.3.2, वही लिखा मैंने 31.4.3.2। अब देखो ये किसके लिए हो गया, हम इन एन इंटीरियर स्पैन। अब हम इंटीरियर स्पैन की बात कर रहे हैं अकेले, सिर्फ हम इंटीरियर स्पैन की बात कर रहे हैं। The total design moment M naught shall be distributed in the following proportions. तो इन्होंने कह दिया कि जो हमारा एम नॉट अभी हमने निकाला था ना, एम नॉट ये वाला, तो कह रहे हैं कि इसको डिस्ट्रीब्यूट कर देना है किस प्रोपोर्शन में, जो नेगेटिव डिजाइन मोमेंट होगा वो 0.65 हो जाएगा, इनटू में एम नॉट हो जाएगा, और हमारा पॉजिटिव डिजाइन मोमेंट 0.35 है, इनटू एम नॉट हो जाएगा। मतलब कि आपको प्रोपोर्शन का एक फैक्टर दे दिया कि यार इस फैक्टर से मल्टीप्लाई करते हो इतनी प्रोपोर्शन आपकी नेगेटिव के लिए लगेगी, इतनी आपकी पॉजिटिव के लिए लगेगी। ये चीज आपको दे दी। ये तो सिंपल सिंपल है इंटीरियर स्पैन के लिए, तो 0.65 और 0.35, 0.65 हमारा नेगेटिव के लिए आ जाएगा और पॉजिटिव के लिए 0.35। एक बार हम ये चीजें कर देते हैं फिर आगे देखते हैं। देखो नेगेटिव डिजाइन मोमेंट 0.65 आया तो एम नॉट, तो 0.65 इंटू 273.97, तो यहाँ से 178.08 क्यूटन मीटर आ गया। तो सिंपल था ना, इसमें तो कुछ बताने वाली चीज है ही नहीं, बस ये बता दिया मैंने कोड में कैसे ये सारी चीजें आई है, ठीक है, सारी चीजें मैंने कैसे करी है। अब आता है नेक्स्ट पॉजिटिव डिजाइन मोमेंट। तो पॉजिटिव डिजाइन मोमेंट हमारा कैसा है, 0.35 एम नॉट, तो 0.35 एम नॉट आएगा तो देखो 95.89 किलोमीटर मीटर आ गया। तो बस मैंने ये वाला स्टेप स्किप कर दिया क्योंकि यार ये वाली चीज हम बार बार टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। तो 0.35 एम नॉट हो जाएगा, 0.65 नेगेटिव के लिए, 0.35 पॉजिटिव के लिए, ठीक है। ये चीज तो होगी। देखो ये चीज तो चलो याद भी नहीं करने की जरूरत पड़ेगी क्योंकि कोड में है, ठीक है। अब आता है देखो नोट। अब इसमें नेक्स्ट क्या होता है, जो हमारा एक्सटीरियर पैनल के लिए आता है। देखो अब ये चीज मैंने लिखी है कि एज पर क्लॉज 31.4.3.3, तो कहते हैं कि जब हमारा हम हमें चलो पहले मैं एक बार ये दिखाता हूं आपको clause 31.4.3.3 in an end span, end span बोल लो या फिर मैंने कहा था ना एक्सटीरियर स्पैन बोल लो, आउटर स्पैन बोल लो, सब आपकी मर्जी है। तो total design moment M naught shall be distributed in the following proportion. तो इस फॉलोइंग प्रोपोर्शन में होते हैं जिसमें देखो यहाँ पे क्या आ गया, अल्फा सी आ गया। तो अल्फा सी यहाँ पे क्या आ गया था, सिग्मा के सी डिवाइड बाय के एस। तो यहाँ पे के सी और के एस क्या है, यहाँ पे फ्लेक्सचर स्टिफनेस आ जाती है। तो देखो क्या लिखा है, as per clause 31.4.3.3 the relative stiffness of the column and slab determine the distribution of the negative and positive moments in the exterior panel.
तो इन्होंने कह दिया, यहाँ पे मैंने ये चीज लिखी है कि देखो अगर आपसे पूछा जाए कि एक्सटीरियर हमारे यहाँ पे एक्सटीरियर पैनल की किस पे डिपेंड करती है हमारी सारी मूवमेंट्स, तो हमारी किस पे करती है, relative stiffness of the column and the slab. क्योंकि अगर आप देखो आपको फैक्टर दे दिया, फैक्टर दे, लेकिन यहाँ पे अल्फा सी निकालना है, और अल्फा सी आपको कैसे निकला, फ्लेक्सचर स्टिफनेस से निकलेगा, और दोनों की चाहिए। तो मतलब कि आपका एक तरह का क्या हो जाएगा, हम कह सकते हैं ना सीधा सीधा कि स्टिफनेस ही हमारी यहाँ पे हमें डिटरमाइन करेगी हमारे एक्सटीरियर पैनल में कितने मूवमेंट्स आएंगी। ठीक है, सारी चीजें आ गई। अब हम देखते हैं कि सारी चीजें ऐसे निकलेंगे कैसे, कि यार ये कैसे हम अल्फा सी तक पहुंचेंगे और कैसे हम ये सारा निकाल लेंगे। तो देखते हैं आगे। तो देखो now the building is not restrained against lateral sway, ये तो आपको पता ही होगा। देखो ये लेटरल स्वे के अगेंस्ट नहीं है, क्योंकि हमें यहाँ पे इफेक्टिव हाइट निकालनी है, ठीक है। इफेक्टिव हाइट बोले, लेंथ बोलो कॉलम की। कैसे, अगर मैं आपको बोलूं जैसे समझो ये हमारा ऐसे कॉलम है, ये भी एक हमारा ऐसे कॉलम है, ठीक है, ऐसे हमारे यहाँ पे खड़ा ही है, और ये हमारी ऐसे स्लैब है, ये हमारी ऐसे स्लैब है। अब देखो लेटरल स्वे की ये हमारा रिस्ट्रेंट नहीं है, मतलब कि ऐसे झूल सकता है। कैसे, ये ऐसे हो जाएगा, ये ऐसे हो जाएगा, ये थोड़ा आगे बढ़ जाएगी, मतलब ये लेटरल स्वे के अगेंस्ट नहीं है, ठीक है ना, ये सारा हमारा लेटरल स्वे हो सकता है। तो इसके अकॉर्डिंग हमारी इफेक्टिव हाइट कितनी आ जाएगी कॉलम की, ठीक है, बस एक ही चीज बनती है, तो 1.2 टाइम्स द क्लियर हाइट। और ये हमारा एनेक्सचर ई आई एस 456 2000 में दिया हुआ है, ये मैं आपको दिखा भी देता हूँ, चलो एक बार। तो आप देख सकते हो, देखो यहाँ पे सिंपल सिंपल यहाँ पे लिखा हुआ है, देखो effectively held in position restrained against rotation at one end and other restrained against rotation but not held in position. तो ये वाली शेप हमारी यहाँ पे बन रही है, अब देख सकते हैं वही मैंने चीज यहाँ पे बनाई है। तो मतलब यहाँ पे देखो एक हमारी थ्योरेटिकल वैल्यू होती है रिकमेंडेड, तो हम रिकमेंडेड यूज करते हैं हमेशा तो 1.2, तो यहाँ पे 1.2 टाइम्स क्लियर हाइट हो गया, तो 10 लेंथ एच माइनस डी। देखो एच माइनस डी यहाँ पे क्यों करे, पहले तो हम लेंथ निकालते हैं नॉर्मल, ठीक है, लेंथ हमारे क्यों, क्यों यार आपको पूरी कहाँ से दी है, यहाँ से यहाँ तक की आपको पूरा बताया हुआ है कि यार इतनी इसकी हाइट है, कितनी हाइट है 3.5, लेकिन हम ये वाला माइनस ही करेंगे ना, ये वाला पोर्शन अगर हम माइनस करेंगे तभी तो आपकी इसकी लेंथ निकलेगी कॉलम की। तो ये वाला हम माइनस करते हैं, ये क्या है हमारी डेप्थ आ गई और ये हमारी ओवरऑल डेप्थ आ जाएगी। तो ओवरऑल डेप्थ तो स्लैब हमने निकाली थी टू टू फाइव एम एम, तो हमने मीटर्स में कर तो जीरो पॉइंट टू टू फाइव, तो यहाँ से आपने माइनस कर दो three point two seven five metres आपकी आ गया, ठीक है, ये आपकी पूरी लेंथ ऑफ कॉलम आ गई, ठीक है, जो हमारे कॉलम है ना इसकी पूरी हाइट बोल लो या लेंथ बोल लो एक ही बात है, तो लेंथ आपकी यहाँ पे पूरी आ गई। अब देखो इफेक्टिव कैसे निकलेगी, 1.2 टाइम्स द क्लियर हाइट, तो 1.2 इंटू 3.275 हमने करा तो आपकी एल इफेक्टिव कैसे आ गई, देखो सीई मतलब कि कॉलम की इफेक्टिव, तो 3.93 मीटर्स, तो यहाँ से ये लेंथ आ गई आपकी इफेक्टिव कॉलम की, ये चीज तो होगी। अब आता है रिलेटिव स्टिफनेस ऑफ कॉलम, तो रिलेटिव स्टिफनेस ऑफ कॉलम हमारे यहाँ पे फॉर्मूला क्या होता है, देखो एक हमारा कॉलम के लिए होगा, एक स्लैब पैनल के लिए होगा। कॉलम के लिए देखो फॉर्मूला क्या है, K C equal to I C by L C, मतलब कि यहाँ पे क्या होता है, देखो वैसे अगर मैं बोलूँ तो moment of inertia divide by आपकी एल इफेक्टिव, ठीक है, एल इफेक्टिव लेंथ यहाँ पे होती है। तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया देखो कॉलम हमारा स्क्वायर है, पैनल हमारा रेक्टेंगल है, ठीक है, तो स्क्वायर का आपको पता देखो क्या होता है, ए फोर डिवाइड बाय ट्वेल्व, और आपको रेक्टेंगल का पता है बी इंटू क्या डी क्यूब बोल दो, टी क्यूब बोल दो, आपकी मर्जी है, तो B into D cube divide by आपके यहाँ पे क्या हो जाएगा 12 हो जाएगा, ठीक है। ये हमारा रेक्टेंगल के लिए होता है मोमेंट ऑफ इनर्शिया, ये हमारे यहाँ पे स्क्वायर के लिए होता है। ये सारी चीजें आपको पता है, पता होनी भी चाहिए, ठीक है, सारी चीजें ऐसे हो जाएंगी। तो यहाँ पे देखो केसी क्या है, आईसी बाय एल सी ई, क्योंकि हम सिर्फ कॉलम के लिए आ रहे हैं, तो देखो A four divide by twelve into L C तो यहाँ पे देखो ए, ए मतलब कि यार कॉलम का साइज, मतलब एक साइड स्क्वायर की एक साइड कितनी हमारे हमें दिया हुआ पाँच सौ एमएम दी हुई थी, तो हमने मीटर्स में करता zero point five, zero point five की यहाँ पे पावर फोर में divide by twelve, twelve into L C E, effective length of column तो थ्री पॉइंट नाइन थ्री, तो थ्री पॉइंट नाइन थ्री हमने यहाँ पे डाला, तो यहाँ से आपको पूरा सॉल्व करते तो one point three two five into ten power minus three, ठीक है, चीज निकल गई, ठीक है। अब relative stiffness of slab panel, अब relative stiffness of slab panel K S is equal to I S divide by L S C. तो सी यहाँ पे कॉलम डोनेट कर रहा था, यहाँ पे एस हमारे यहाँ पे डोनेट क्या कर रहा है, हमारे यहाँ पे स्लैब पैनल। तो यहाँ पे देखो रेक्टेंगल का बी इंटू टी क्यूब, मैंने टी ले लिया, डी भी ले सकते थे, मतलब थिकनेस बोल दी मैंने, थिकनेस बोल दी, ठीक है। हमने थिकनेस ऑफ स्लैब हम लेके चल रहे हैं, सबसे पहले हमने स्टेप वन ये लिखा था थिकनेस ऑफ स्लैब, तो इसलिए मैंने यहाँ पे टी लिख दिया, तो B into T cube divide by twelve into L S C. तो हमें फाइव पॉइंट फाइव, ठीक है, बी आपका फाइव पॉइंट फाइव, थिकनेस आपकी कितनी थी जीरो पॉइंट टू टू फाइव, क्योंकि यार पूरी ओवरऑल डेप्थ तो टू टू फाइव थी ना, तो यहाँ पे जीरो पॉइंट टू टू फाइव, तो इसका क्या हो गया क्यूब रूट, तो क्यूब कर दिया divide by twelve into five point five. तो इफेक्टिव हमारी यहाँ पे क्या आएगी लेंथ स्लैब पैनल की भी हमारी क्या हो जाएगी वही सेम हो जाएगी, ठीक है, जो आपको दी हुई है फाइव पॉइंट फाइव ही दी हुई है, तो वही हमारी इफेक्टिव है। तो यहाँ से ये कट तो हो ही जाएगा, तो यहाँ से सॉल्व करके क्या आएगा nine point four nine two into ten to power minus four, ठीक है, nine point four nine two into ten to minus four. Easy है, अरे कुछ यहाँ पे समझाने की जरूरत नहीं थी ना, बहुत ईजिली ये चीज तो निकल गई। अब हम आते हैं अपना अल्फा सी कैसे निकालेंगे। तो देखो अल्फा सी का हमारे यहाँ पे फॉर्मूला दिया था हमें sigma K C divide by K S, तो two into one point three two five into ten power minus three divide by nine point four nine two into ten power minus four. तो आप पूछोगे सर टू कैसे आया, तो यहाँ पे टू हमें यहाँ पे पूरा ही क्लियरली मेंशन करता है sum of the flexure stiffness of the column meeting at the joint. तो जॉइंट पे हमारे कितने दो बार मीट कर रहा है, एक दो, तो यहाँ पे हमारे दो, बस हमेशा टू से मल्टीप्लाई होगा, तो ये आप याद कर सकते हो सीधा सीधा यार, क्योंकि ना मैं इस तरह पढ़ाता हूँ कि आपको ना ट्रिक्स भी आपको साथ साथ चलते चलो, कि मतलब जरूरत नहीं है कि यार आपको सीधा रटना ही है या फिर आपको मतलब कि एक कोड से समझना है, मतलब ट्रिक्स भी आपको अप्लाई करनी आनी चाहिए, ठीक है। तो ये पूरा शॉर्टकट है, क्यों इस पे दिमाग लगाना, बस टू इंटू मल्टीप्लाई कर देना, इजी रहेगा। तो two into one point three two five into ten power minus three divide by nine point four nine two ten power minus four. तो यहाँ पे अल्फा सी तो हमारा टू पॉइंट सेवन नाइन नाइन आ गया, तो टू पॉइंट सेवन नाइन हमारा ये चीज आ गई। और हमें चेक भी तो करना चाहिए ना कि अल्फा सी आया भी है नहीं आया, क्योंकि मतलब जो हमारी स्टिफनेस आई है ये सफिशिएंट है भी या नहीं। तो चेक क्या होता है, we have to check that alpha C should be greater than alpha C minimum. तो जो हमारे अल्फा सी आया तो अल्फा सी मिनिमम से ज्यादा होना चाहिए। और ये चीज यहाँ पे देखो कहाँ बताती है, अब मैं दिखाता हूँ आपको। तो देखो ये हमारे यहाँ पे बताता है, देखो thirty one point four point six पे ये हमारे सारे यहाँ पे बताएगा। तो देखो इन्होंने कहा है in the direct design method when the ratio of live load to dead load exceed zero point five, तो आपको ये चीज करनी है, ठीक है। The sum of the flexure stiffness of the columns above and below the slab alpha sorry sigma K C shall be such that alpha C is not less than the appropriate minimum value alpha C minimum specified in table seventeen. तो यहाँ पे देखो सम, यहाँ पे देखो क्या है, live load by dead load कर दिया हमने, तो four point four by five point six point two five plus dead load हमारे यहाँ पे प्लस वन भी आया किसका, हमारा फिनिशिंग लोड का, ठीक है। यहाँ पे हमने सेल्फ वेट ऑफ स्लैब था लाइव लोड हमारा इंपोज लोड था और वन हमारा फिनिशिंग लोड, तो 0.6 है जो कि ग्रेटर देन 0.5 है, ठीक है। अब देखो 0.5 है तो हम यहाँ पे हमने लेंथ कर्व कर दिया, L two by L one की भी हम रेशियो निकालेंगे। तो यहाँ से देखो क्या आएगा, देखो यहाँ से आपकी वैल्यू निकलेगी। देखो इन्होंने कहा है कि टेबल 17 से सीधा सीधा निकाल लो अपनी वैल्यू, ठीक है। यहाँ पे ज्यादा दिमाग खराब करने की यहाँ पे जरूरत नहीं है, आप सिंपल टेबल 17 पे देख, देख लो। तो यहाँ पे टेबल 17 पर है minimum permissible value of alpha C. तो अल्फा सी यहाँ पे देखो क्या कहते हैं, impose load divide by dead load और ratio L two by L one. तो यहाँ से हमारी सारी रेशियो है, तो L two by L one तो हमारी 1 आ गई। तो यहाँ से अगर आप यहाँ पे इंटरपोलेशन करते हो, ये तो आपको इजी है, इंटरपोलेशन करना तो आपके लिए इजी है, तो करोगे तो यहाँ पे हम ज्यादा टाइम नहीं लगाएंगे। तो अल्फा सी मिनिमम आपका 0.12 आ जाएगा, ठीक है। तो अल्फा सी यहाँ पे मिनिमम क्या आएगा, 0.12। तो यहाँ से देखो अगर आप देखोगे 2.79 हमारे यहाँ से ज्यादा, और मैं चेक आपको बताया था ये चीज है, ये चीज अगर आप देखोगे तो हाँ भाई सही है, तो hence stiffness is sufficient, okay. तो अब देखो अब मैंने क्या करा, यहाँ पे थोड़ा सा इजी डिफाइन कर दिया कैसे। अब देखो यहाँ पे आपको दिया हुआ था कि आपको ये चीज दी हुई थी, ठीक है, ये आपके सारे आपको फैक्टर दिए थे 0.75 माइनस 0.1 divide by 1 plus 1 by alpha C. तो मैंने क्या करा, इसको ना एक बार अल्फा ही ले लिया मैंने पूरे को, इस पूरे को मैंने एक बार अल्फा ही ले लिया। तो मैंने यहाँ पे देखो फैक्टर अल्फा ले दिया मैं, तो फैक्टर अल्फा कर दिया, तो 1 प्लस 1 बाय अल्फा सी, ठीक है। तो 1 प्लस 1 बाय 2.79, तो 2.79 यहाँ से हमारा अल्फा क्या निकल गया 1.358, तो अल्फा हमारा निकल गया 1.358। और अभी सीधा सीधा हम यहाँ पे पुट कर देंगे, ये सारी चीजें हम यहाँ पे पुट कर देंगे और इजीली निकाल देंगे। तो कैसे निकाल देते हैं दिखा देता हूँ अभी मैं। तो देखो यहाँ पे मैं लिख दिया एंड स्पैन, ये पहले हमारा क्या था, हमारा इंटीरियर था, अब हमारा एंड स्पैन हो गया। देखो इंटीरियर नेगेटिव डिजाइन मोमेंट, तो देखो इसमें तीन तरह की है, एक हमारा इंटीरियर नेगेटिव डिजाइन मोमेंट है, एक हमारा पॉजिटिव डिजाइन मोमेंट है और हमारा एक्सटीरियर नेगेटिव डिजाइन मोमेंट है। एक हमारा एक्सटीरियर नेगेटिव डिजाइन मोमेंट है, पॉजिटिव डिजाइन मोमेंट है और इंटीरियर नेगेटिव डिजाइन मोमेंट है। तो देखो कैसे है interior negative design moment 0.75 minus 0.1 divide by alpha into M naught. तो ये सारी चीजें यहीं से मैंने उठाई है, कहीं से भी नहीं उठाई। तो यहाँ पे पॉजिटिव के लिए ये आ जाएगा और यहाँ पे एक्सटीरियर के लिए ये आ जाएगा। तो मैंने यहाँ पे सीधा सीधा सम करा हुआ है। तो यहाँ पे देखो अगर आप इसको सॉल्व करते हो 185.20 किलोमीटर मीटर आ जाएगा। यहाँ पे पॉजिटिव डिजाइन मोमेंट के भी सीधा सीधा मैंने लिख दिया 116.16 और यहाँ पे एक्सटीरियर नेगेटिव डिजाइन मोमेंट के 131.23 है। क्योंकि मुझे पता है वीडियो बहुत लंबी जाने वाली है, ठीक है, ये एक घंटे की भी शायद हो सकती है, क्योंकि यार इसमें अच्छे समझा दिया, अगर मैंने इसमें अच्छे समझा दिया तो मुझे आगे मेरा भी काम ईजी रह जाएगा, आपको समझना ईजी रह जाएगा। ठीक है, अब ये चीज तो आ गई। देखो अब स्टेप 5 सीधा ये यहाँ से यहाँ तक नहीं है, एक बीच में स्टेप 4 रहता है, और वो क्या रहता है, वो रहता है हमारा ये डिस्ट्रीब्यूशन टेबल। तो ये आप देख सकते हो डिस्ट्रीब्यूशन टेबल। अब जो भी हमने सारी मूवमेंट्स निकाली थी ना वो डिस्ट्रीब्यूट करनी है। तो अभी कैसे करनी है देखो, अब अगर इसमें आप देखोगे 0.75 भी बीच में कुछ आ गया, 0.6 भी आ गया, 1 भी आ गया, ठीक है, तो हमने चलो निकाली थी मूवमेंट्स। और ये सारे कॉलम्स पे मैंने ऐसे कैसे कर दिए, सारे ऐसे माइनस कैसे कर दिए, तो ये सारी चीजें अभी मैं आपको दिखाता हूँ क्लॉज नंबर 31.5.5 पर।
तो देखो आगे हम क्लॉज नंबर 31.5.5 पर distribution of bending moment across the panel width. अब सारी डिस्ट्रीब्यूशन बताइए। देखो सबसे पहले हम आते हैं कॉलम स्ट्रिप पर। तो कॉलम स्ट्रिप पर कहते हैं कि negative moment at an interior support. तो कहते हैं कि negative moment at an interior support क्या होनी चाहिए कि आपको at an interior support the column strip shall be design to resist 75% of the total negative moment in the panel at that support. तो मतलब ये कहते हैं यार उतनी आपको total negative moment in the panel at support निकालने हैं, कितने 75%। तो 75% का देखो नेगेटिव मैंने करा, इंटीरियर पैनल है तो 0.75 आ गया, ठीक है ना। यहाँ पे हमारा 75% है तो मैं 0.75 सीधा लिख लिया। और किसके लिए क्या था, नेगेटिव मोमेंट जो आपकी निकाली थी, तो इंटू में आपका 178.08 निकाला तो वहां से 133.56 आ गया। ठीक है, चीज तो आपको क्लियर होगी ना। ये सारा कुछ कोड में से दिया हुआ है, मैंने कहीं से ऐसे नहीं उठाया था, कोड में दिया। अब उसके बाद देखो क्या कहते हैं, column strip negative moment at an exterior support. अब हम आते हैं एक्सटीरियर जो कि आउटर पैनल आता है, तो ये कहते हैं कि at an exterior support the column strip shall be design to resist the total negative moment in the panel at that support. तो कहते हैं कि टोटल ही निकाल दो, तो टोटल मतलब कि वन ही आएगा, तो 1.0 इंटू 131.23। ये सारी चीजें आपको लिखनी जरूरी है जब आप एग्जाम वगैरह में करोगे ना, सीधा सीधा आप आंसर मत कर देना, ये चीजें लिखना कि एज पर क्लॉज 31.5.5, तो यहाँ से हमारा 0.75 ऐसे मल्टीप्लाई तो ये आया, तो 0.6 हमारा मल्टीप्लाई हुआ तो 1 हुआ, तो ऐसी सारी चीजें आपको बतानी है, ठीक है। और ऐसी हमारा देखो नेगेटिव एट इनर सपोर्ट भी आपका ये हो जाएगा 0.75, ठीक है। सारी चीजें ऐसी होंगी, नेगेटिव में सेम रहेगा, पॉजिटिव में सेम रहेगा, सिर्फ नेगेटिव एट एक्सटीरियर सपोर्ट है ना, इसमें आपको क्लॉज में दिया हुआ है कि ये आपका यहाँ पे सिंपल पूरा पूरा ही आएगा, तो यहाँ पे 1 आ जाएगा। अब आते हैं पॉजिटिव, देखो column strip positive moment for each span. तो फॉर ईच स्पैन देखो यहाँ पे क्या आएगा, the column strip shall be design to resist 60% of the total positive moment in the panel. तो कहती है 60%, तो यहाँ पे 60% आ गया पॉजिटिव में, यहाँ पे पॉजिटिव पैनल आ गया 60, ठीक है। यहाँ पे सारी चीजें आपकी 60 60 में परसेंट में आ जाएंगी। तो यहाँ से हमने मल्टीप्लाई करा तो यहाँ पे ये चीज आ गई, मल्टीप्लाई करो तो यहाँ पे ये चीज आ गई, मतलब कि इतनी मूवमेंट आपकी पर विड्थ में लग रही है, ठीक है। पर आपकी यहाँ पे कॉलम स्ट्रिप कितने में 2.75 मीटर में है ना पर विड्थ में, तो ये पर विड्थ में आपकी इतनी लग रही है, ठीक है, इतना आपका मूवमेंट लग रहा है कॉलम स्ट्रिप पर, ये चीजें होगी। अब देखो, अब ये चीज तो होगी, देखो कॉलम स्ट्रिप का तो मैंने आपको अच्छे से समझा दिया। अब A S T area of steel तो चलो आपको फॉर्मूला सारे पता है, वो हम चलो बाद में डिस्कस करेंगे, ये चीज तो आपको समझा दी। अब आता है मिडल स्ट्रिप पर। देखो मिडल स्ट्रिप के ना आपको तीन क्राइटेरिया दिए हुए हैं कि इसके बेसिस पर आपको यहाँ पे मूवमेंट निकालने हैं, लेकिन मैं कहता हूँ यार ये छोड़ो, मैं आपको सीधा सीधा एक ट्रिक बताता हूँ, सीधी सीधी एक ट्रिक बताता हूँ जो कि बहुत ईजी रहेगी, ठीक है। अगर आप उस पर फंसोगे तो बहुत मुश्किल हो जाएगा। सीधी सीधी ट्रिक क्या है, जो आपकी इनिशियल मूवमेंट है ना और जो आपकी यहाँ पे कॉलम स्ट्रिप में जो आपकी फाइनल निकली है, इनको माइनस कर दो। मतलब कि देखो इनिशियल आपकी क्या 178.08 और आपकी फाइनल कितना है 133.56, तो इन दोनों को माइनस करोगे तो आपकी मिडल स्ट्रिप की निकल आएगी इंटीरियर पैनल में नेगेटिव मोमेंट 44.52। बहुत ईजी है ना ये तो, देखो क्या अच्छी ट्रिक बताई। अब कहीं आप इसमें घुसते आप देखते तो, तो तीन थे, the portion of the design moment not restrained by the column strip shall be designed to the adjacent middle strips. तो ये तीनों चीजें करते समझते यार ये क्या चीज लिख दी है, कुछ भी समझ ना आता आपको, लेकिन मैंने आपको सीधा सीधा बता दिया, ठीक है। ये थोड़ी सी ट्रिक्स भी अच्छी होनी चाहिए, ट्रिक्स भी आपको आनी चाहिए। तो यहाँ पे वही सेम देखो 0.6 इंटू यहाँ पे 95.8 निकला तो हमारा 57.53 निकला था, तो यहाँ पे हमने क्या करा 95.89 माइनस जो आपकी फाइनल है 57.53 तो यहाँ पे 38.36 और यहाँ पे तो आपका ज़ीरो ही आ जाएगा 131.23 और फाइनल भी आपकी 131.23 तो यहाँ पे ज़ीरो आ जाएगा। तो मिडल स्ट्रिप पर नेगेटिव एट एक्सटीरियर सपोर्ट आपकी आउटर पैनल पर कुछ भी नहीं लग रही, ज़ीरो लग रही है। और नेगेटिव एट इनर सपोर्ट आपकी देखो कितनी लग रही है 46.3 वही सेम 185.20 माइनस 138.9 और यहाँ से भी आपका देखो वही आ जाएगा 116.16 माइनस 69.70 पॉइंट सेवन तो यहाँ से भी आपका 46.46 आ गया, ठीक है। अब मिडल स्ट्रिप के लिए भी सारी आ गई, हमारी कॉलम स्ट्रिप के लिए आया। अब आप यहाँ से एरिया ऑफ़ स्टील तो निकाल ही सकते हो ना, एरिया ऑफ़ स्टील तो बहुत ईजी है, एनेक्सर आप जी से निकाल सकते हो, अगर मैं आपको दिखाऊँ तो। तो आप इस वाले फॉर्मूला से निकाल सकते हो एम यू देखो मोमेंट आपको पता है, मोमेंट आपको पता है, ठीक है, सब कुछ आपको पता है, एरिया ऑफ़ स्टील निकालना है, डीवी आपको पता है 189, तो डीवी आपको पता है, बाकी सारी चीज में पता है, आप यहाँ पे सिंपल एरिया ऑफ़ स्टील निकाल सकते हो। मैंने बस यहाँ पे टाइम बचाने के लिए सीधा कर दिया, और आप भी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल में ऐसे ही करोगे, सारा आप रफ में निकाल लोगे एरिया ऑफ़ स्टील कितना आएगा, और फिर यहाँ पे आप ऐसे डाल दोगे, ठीक है, ऐसे आप डाल दोगे तो इजी रहेगा, ठीक है। अब आपने सारी चीज ऐसे डाल दी। अब देखो, अब इसका एक शॉर्टकट अगर मैं आपको बताऊँ तो इसका अगर आपको एक शॉर्टकट बताऊँ तो हमारे यहाँ पे क्या आएगा कि मैं एरिया ऑफ़ स्टील निकालने के लिए आप अप्रोक्स ले सकते हो कि area of steel is equal to M U divide by zero point eight into F Y into D. ये सिर्फ आपके लिए शॉर्टकट है, एक तरह की ट्रिक ही है। आप अप्रोक्स निकाल सकते हो, मतलब कि मैंने वैसे इसको देखते हुए निकाली, मैंने पूरा अच्छे फॉर्मूला से, इसी वाले फॉर्मूला से आर, आराम से निकाली है। लेकिन आपके लिए एक ट्रिक है कि जब आप एग्जाम में करो, मुझे पता, देखो समझाने में मुझे पचास मिनट लग जाएँगे, तो आपको करने में बहुत ज्यादा लग जाएँगे, क्योंकि आप तब कैलकुलेशन वगैरह भी करो। यहाँ पे तो अभी मैं कैलकुलेशन नहीं कर रहा हूँ, तो कैलकुलेशन बचाने के लिए मैंने आपको ये फॉर्मूला दे दिया। एरिया ऑफ स्टील आपको क्या आएगा, moment divide by zero point eight into F Y into D. F Y आपको देखो फोर वन फाइव आ जाएगा, ये आपको पता है, और डी आपका यहाँ पे जो भी आपका निकला था वन एटी नाइन निकला था, तो वन एटी नाइन आ जाएगा, ठीक है। यहाँ से आप हर एक की निकाल लोगे इजीली, और अप्रॉक्स है, ठीक है, ऊपर नीचे आप लेके यहाँ पे लिख दोगे, ठीक है, यहाँ पे सारा एरिया ऑफ स्टील सारा लिख दोगे, इजी रह जाएगा आपके लिए, ठीक है। तो अब देखो, अब इसके बाद आएगा स्टेप फाइव। तो स्टेप फाइव आता है जो अभी हमने सारी check the slab depth for bending, अब जो हमने डेप्थ ली थी वन एटी नाइन एम एम, ठीक है, हमने जो डेप्थ ली थी, अब ये चेक लगा लेते हैं, ठीक है, क्योंकि अब हमारे पास मूवमेंट आ गया, पहले हमारे पास मूवमेंट नहीं था इसलिए हमने चेक नहीं लगाया, अब हमारे पास मूवमेंट आ गया तो हम करते हैं। देखो मूवमेंट भी आपको यहाँ पे सबसे ज्यादा मैक्सिमम लेना होता है, देखो यहाँ पे सबसे ज्यादा मैक्सिमम देखो यहाँ से कहाँ से आया, नेगेटिव इनर सपोर्ट, तो ये चीजें तो लिखने की जरूरत नहीं है, सिंपल आप लिखोगे वन थर्टी एट पॉइंट नाइन, तो वही मैंने चीज यहाँ पे लिखी है, वन थर्टी एट पॉइंट नाइन आपकी आई, वही वाला फॉर्मूला है, M U zero point eight seven F Y S T D Y minus S T F Y divide by B D F C के। तो सारी चीज आपको पता है, एफ वाई आपका फोर वन फाइव आ जाएगा, एरिया ऑफ स्टील आपका यहाँ पे देखो क्या आया था मूवमेंट के लिए टू वन नाइन जीरो, तो यहाँ पे टू वन नाइन जीरो, तो यहाँ पे आपका बी, ठीक है ना, बी आपका यहाँ पे थाउजेंड हो जाएगा, ठीक है, डी आपका यहाँ पे क्या आ जाएगा देखो वही वन एटी नाइन, तो one eighty nine, F C की आपका देखो ट्वेंटी फाइव दिया होता, यहाँ पे D one eighty nine, area of steel two one nine zero, फोर वन फाइव ठीक है, ये सारी चीजें अगर आप यहाँ पे करोगे तो आपका एम यू, एम यू भी आपको पता है one thirty eight point nine into ten raise to power six. Sorry यहाँ पे मैंने एक चीज गलत बता दी, यहाँ पे डी नहीं, डी तो हमें निकालना ही है, तो डी नहीं दिया हुआ, यहाँ पे डी ऐसे नहीं दिया हुआ, ठीक है, डी तो निकालना ही है, जब हमने अब सारी चीजें तो आपको गिवन होगी तो निकालना क्या है, ऐसा नहीं है, यहाँ पे मैंने थोड़ी गलत बोल दिया कि वन एट्टी नाइन यहाँ पे डी तो निकालना है, तो डी यहाँ से अगर आप सॉल्व करोगे तो वन ट्वेंटी वन आता है, और जो कि हमारा लेस देन वन एट्टी नाइन है, मतलब ये ठीक करा हमने जो कि अभी तक हमने सारा कुछ करा। तो अगर हमने ये वाली चीज गलत होती ना, आपको सारा कुछ दोबारा से करना पड़ता। और ये यार Flat Slabs में ये चीज तो है ही कि जब तक आपकी मूवमेंट नहीं निकलती ना सारी चीजें, इतने स्टेप्स करने के बाद, देखो चार स्टेप्स करने के बाद आप यहाँ पे चेक लगा रहे हो तो आपके चार के चार सारे खराब हो जाएंगे अगर आपने सही नहीं करा, ठीक है, यहाँ पे मतलब सही नहीं हुआ। तो यहाँ पे डी आपका वन ट्वेंटी वन एम एम आ गया, जो कि आपका मिनिमम होना चाहिए था, तो यहाँ पे वन एटी नाइन एम जो एज्यूम करता है एक तरह का, वो हमारा सही हो गया, तो हैंस ओके। तो सारा कुछ ये हमारा हैंस हो गया, ठीक है। अब हम इसकी रिइंफोर्समेंट निकालते हैं। तो देखो आगे स्टेप सिक्स डिजाइन और रिइंफोर्समेंट। देखो यहाँ पे मैंने शॉर्टकट्स करे हुए हैं थोड़े, क्योंकि यार रिइंफोर्समेंट आप सबको पता है कैसे निकलती है, ठीक है। आपके पास देखो एरिया ऑफ स्टील है, ठीक है, एरिया ऑफ वन बार है, मतलब कि जितना भी आपने एमएम का लिया है, ठीक है, स्पेसिंग निकालनी है और सिंपल डालना है, ठीक है। ये सारी चीजें तो बहुत ईजी है और ये सारा आप करते आ रहे हो, हमने हर एक में करा है, स्लैब में करा है, कॉलम में करा है, हर एक में आपको पता है करते आ रहे हैं, ठीक है। तो इसलिए मुझे ज्यादा तो यहाँ पे जरूरत नहीं है ना यहाँ पे ज्यादा डिस्कस करने की, तो आप सिंपल सिंपल मैं कर रहा हूँ। देखो सबसे पहले हम निकालते हैं reinforcement at the interior support of the outer panel column strip, मतलब कि आपको यहाँ पे देखो मैं सब कुछ लिख दिया कि एरिया ऑफ स्टील टू वन नाइन जीरो एम स्क्वायर है, एरिया ऑफ वन बार मतलब कि ट्वेल्व एम बार का one one three point zero four है, तो देखो टू वन नाइन जीरो मतलब कि देखो मैंने यहाँ पे वही चीज लिखी है, reinforcement the interior support of the outer panel column strip. तो यहाँ पे देखो नेगेटिविटी इनर सपोर्ट यहाँ पे दी हुई थी ना आउटर पैनल के लिए, तो zero point seven five into one eighty five point twenty करा था हमने, तो यहाँ पे वन थर्टी एट पॉइंट नाइन आया था। तो यहाँ से हमारा एरिया ऑफ स्टील टू वन नाइन जीरो आया, ठीक है। मीटर स्ट्रिप की भी निकलेगी रिइंफोर्समेंट, कॉलम स्ट्रिप की भी निकलेगी, ठीक है, सब एक एक करके निकालें। तो टू वन नाइन जीरो आपको यहाँ पे एरिया था, ठीक है, एरिया ऑफ स्टील था, तो यहाँ पे एरिया ऑफ वन बार आपका देखो बारह एम के लिए one one three point zero four, हम शुरू से अज्यूम करते आ रहे हैं बारह एम। तो स्पेसिंग क्या आपको पता है, area of one bar into B divide by A S T, area of total steel. तो यहाँ पे one one three point zero four और यहाँ पे कितने में करना आपको पूरा फाइव पॉइंट फाइव पूरे पैनल पर करना है, ठीक है, एक ही हम पैनल पर लेके चल रहे हैं, पूरे पैनल पर करेंगे तो फाइव पॉइंट फाइव आपको दी हुई है, डिवाइड बाय टू वन नाइन जीरो, तो बी आपको सब दिया है, तो देयरफॉर यहाँ पे पूरी अप्रोक्स क्या आती है two eighty M centre to centre. यहाँ पे स्पेसिंग आपकी two eighty M centre centre आ गई इस, इस एरिया के लिए, इस एरिया के लिए, ठीक है। कौन सी इन्फोर्समेंट आ गई आपकी, ये वाली आ गई नेगेटिव इनर सपोर्ट आउटर पैनल के लिए। लेकिन अब देखो यहाँ पे क्या होता है, at top provide twelve M dia at one forty M centre centre. तो यहाँ पे देखो क्या होता है कि यहाँ पे मैं आपको लेजेंड बता रहा हूँ कि नेगेटिव जो रिइंफोर्समेंट होती है ना, नेगेटिव रिइंफोर्समेंट वो हमारी हमेशा टॉप पर होती है और पॉजिटिव हमारी हमेशा डाउन पर होती है, मतलब कि बॉटम पर होती है। तो यहाँ पे हमारे बॉटम पर हो गया, ठीक है, ये याद रखना हमेशा, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, कंफ्यूज मत हो जाना, ठीक है। नेगेटिव टॉप पॉजिटिव बॉटम, मतलब कि आप सोच लो कि यार जो नेगेटिव बंदा है वो बहुत ज्यादा टॉप पर रहता है, बस ऐसा सही सोच रहा हूँ मैं तो, ये मतलब कि एक सोचना ही है, कुछ भी आप इसमें लगा लो। तो मैं तो ये सोचता हूँ कि यार जो सबसे ज्यादा नेगेटिव होता है ना वो एक टाइम पर तो आपकी लाइफ में टॉप पर भी रहता है, फिर बाद में कम आएगा, वो तो अलग बात है, ये रियल लाइफ की बात होगी। लेकिन यहाँ पे आप ये सोचो कि जो नेगेटिव है ना वो बहुत ज्यादा है, ठीक है, नेगेटिव बंदा बहुत ज्यादा टॉप पर है, तो मतलब कि नेगेटिव टॉप पॉजिटिव बॉटम। बाकी आपकी मर्जी है, आपको कैसे भी आपको यहाँ पे सोचना है, आपकी मर्जी है। तो नेगेटिव टॉप पॉजिटिव बॉटम, ठीक है, ऐसे रेनफोर्समेंट होती है तो उसका हाफ हो जाएगा। ये तो टोटल आई, लेकिन टॉप बॉटम के लिए अलग अलग होते हैं, तो टॉप के लिए हमने यहाँ पे हाफ करना है या बॉटम है हाफ करना है बस, ठीक है। तो at top provide twelve M dia at one forty M centre to centre, ठीक है, one forty M centre to centre, यहाँ पे हमारे ऐसे आ गया। अब देखो reinforcement outer support at top, तो एट टॉप मैंने पहले लिख दिया तो मतलब कि ये नेगेटिव होगी, ठीक है। अब नेगेटिव देखो टू जीरो नाइन वन, तो टू जीरो नाइन में देखो आउटर के लिए देखो reinforcement outer support at top, तो रेनफोर्समेंट के लिए आउटर सपोर्ट देखो एक्सटीरियर सपोर्ट पर आपकी आ गई two zero nine one, two zero nine one के लिए देखो यहाँ पे क्या है reinforcement twelve M dia at one forty five M M centre centre, तो मैंने वन फोर्टी फाइव कर दिया, पास ही आ रहा था। और यहाँ पे मैंने जब हम डायग्राम करते हैं ना, मैं डायग्राम आपको दिखा ही रहा हूँ शुरू से, तो मैंने इसमें क्या करा, यहाँ पे मैंने वन फोर्टी कर दिया, तो ट्वेल्व डाया एट वन फोर्टी, देखो ये सारे वन फोर्टी हो गए, देखो ये भी वन फोर्टी हो जाएगा, ये भी वन फोर्टी वाला हो जाएगा। देखो यहाँ पे भी छोटी सी एरो लगी हुई है ना, अगर मैं आपको ऊपर दिखाऊं करके थोड़ा सा तो आप देख सकते हैं यहाँ पे भी छोटी सी एरो लगी हुई है, तो ये आउटर के लिए होगी, ये हमारे अंदर के लिए होगी, ठीक है, इंटीरियर सपोर्ट के लिए होगी। देखो ये हमारे ऐसे इंटीरियर सपोर्ट के लिए होगी, ये हमारे आउटर सपोर्ट के लिए। और मैंने वन फोर्टी फाइव को वन फोर्टी कर दिया, ठीक है। ये मैंने बुक से उठाया हुआ है, क्योंकि अगर मैं सोचा मैं अगर मैं यहाँ से ड्रॉ करूंगा तो मुझे तो बहुत टाइम लग जाएगा, तो मैं सोचा सीधा बुक से करता हूँ, सही तो है ये सारा, मैं चेक कर लिया तो सारा सही है। अब देखो अब आता है reinforcement and middle span at bottom, तो reinforcement middle span at bottom देखो वन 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 वन, तो पॉजिटिव एट पैनल आ गया देखो चार एक, तो वन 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 वन, तो यहाँ पे आपका देखो क्या आएगा twelve M at two seventy five M M centre centre. तो मतलब कि यहाँ पे आप दे सकते हो ये रेनफोर्समेंट मिडल स्ट्रिप की आप रेनफोर्समेंट आप दे सकते हो ना, ठीक है। हमारी मिडल की आ गई twelve at two seventy five, twelve at two seventy five, ये देखो बाहर जा रही है, तो ये सारी हमारी ऐसे जाती रहेगी, ये पूरी ऐसी है, ठीक है। देखो मिडल स्पैन पर है एट बॉटम, और बॉटम पे क्यों है, क्योंकि हमारी पॉजिटिव आई थी, तो यहाँ पे पॉजिटिव लिखा हुआ था, पॉजिटिव एट पैनल, तो बस ठीक है। यहाँ पे इसलिए हमारे यहाँ पे हमारे यहाँ पे जो आप देखोगे ये जो हमारी डॉटेड है ये हमारी टॉप रेनफोर्समेंट होगी, और जो पूरी सीधी लाइन है, ठीक है, सॉलिड लाइन है, ये हमारी बॉटम होगी। तो यहाँ से ये टॉप थी हमारी, ये बॉटम, ये सारी ऐसी सीधी जाएगी मिडल स्ट्रिप पर, ये सारी ऐसी जाएगी, ठीक है, ये सारी ऐसी जाएगी। तो ये हमारी twelve at two seventy five M centre centre ये चीज होगी, ठीक है। अब देखते हैं नेक्स्ट, तो आते हैं देखो next reinforcement at inner support at top, ठीक है, reinforcement at inner support at top हमारी एस टी है टू वन टू एट। तो यहाँ पे देखो डी हमारी इंटीरियर पैनल पे देखो नेगेटिव आई थी, टॉप बोल दिया तो नेगेटिव होगी, तो one one three three point five six के लिए हमारी टू वन टू एट हमारी एरिया आई थी, ठीक है। तो यहाँ पे twelve M dia at one forty six M centre centre, ये भी हमारी ट्वेल्व हमारे हमने one forty six M centre centre में टॉप पे कर दी, तो ये भी हमारी यहाँ पे वन फोर्टी के साथ ही होगी, ठीक है, ये भी हमारी वन फोर्टी के साथ होगी। और कहाँ पे हुई ये देखो कॉलम स्ट्रिप पर ही हुई है, तो सारी हमारी है, सारी इसमें ही आ गई, ठीक है। ये सारी चीजें इधर भी है, ये सारी चीजें इधर भी आएंगी, इधर भी आएंगी, ठीक है। जो हमारी कॉलम स्ट्रिप पर है वो सारी इधर हर एक कहीं है, ठीक है। देखो ऐसे लाइन लगी ना, मतलब ये कॉन्टिन्यूस है, चलता रहेगा आगे जब तक हमें चाहिए, जब तक हमें चाहिए तब तक है। और जहां जहां पे हमारे कॉलम हो गए तो हमारी रेनफोर्समेंट होगी, ठीक है। यहाँ पे दो पे दिखाई है, फिर यहाँ पे भी एक चीज होगी, यहाँ पे भी एक चीज होगी, ये सारी चीज होगी। अब देखो, अब इसमें अगर आप देखोगे मिडल स्ट्रिप पर क्या है, मिडल स्ट्रिप पर क्या है, देखो area seven one zero, six one one, seven forty, seven forty, ठीक है, ये सारी चीजें हैं। लेकिन अब मैंने क्या करा, देखो मैंने तो जब नोट्स बना रहा था तो, तो मुझे सीधा सीधा पता चल गया, तो मैंने यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान दे दिया। तो मैंने यहाँ पे क्या करा, सबकी रिइंफोर्समेंट नहीं निकाली, मैंने पहले मिनिमम रिइंफोर्समेंट निकाल दिया, ठीक है। तो मैंने मिनिमम रिइंफोर्समेंट निकाला तो ए एस टी मिनिमम, आप सबसे पहले भी निकाल सकते हो, डिजाइनर रिइंफोर्समेंट से पहले भी निकाल सकते हो यहाँ पे, ठीक है ना। मिनिमम रिइंफोर्समेंट इससे पहले भी निकाल सकते हो ताकि आपको आइडिया रहे कि यार हाँ भाई यार कौन सी कौन सी हमें लेनी है, कौन सी कौन सी हमें नहीं लेनी। तो देखो मिनिमम रिइंफोर्समेंट हमारी क्या आती है, ये तो आपको पता है zero point one two percent होनी चाहिए, ठीक है, टोटल कंक्रीट एरिया। तो बी इंटू डी, तो देखो zero point one two divide by hundred into two seven five zero into two two five, ठीक है। ये जिसने स्लैब्स के लेक्चर आया ना उसके लिए तो बहुत ईजी हो रहा है ये सारा कुछ। तो यहाँ पे ए एस टी मिनिमम क्या आएगा, seven forty two point five M M square, तो सेवन फोर्टी टू, तो अगर आप देखोगे यहाँ पे सेवन वन जीरो है, सिक्स वन वन है, सेवन फोर्टी है, सेवन फोर्टी है, तो मतलब ये सारा कुछ इसके अंडर ही जा रहा है। तो मतलब ये जो भी हमारी सारी मिडल स्ट्रिप पर है, तो यहाँ पे मैंने लिख दिया therefore provide ten M M dia bar. तो मिनिमम है, तो मैंने कहा जो मेन है तो उससे तो थोड़ा कम ही कर देता, तो बारह थे वो मैंने दस कर दिए, ten M dia bar at two seventy five M centre centre at middle strip to take a positive and negative movement. तो दोनों के लिए हमारे यहाँ पे टू सेवेंटी फाइव हो जाएगा। तो देखो दस बार ये टू सेवेंटी फाइव के लिए हमारे यहाँ पे हो गया मिडल स्ट्रिप। तो ये सारी हमारी ये मिडल स्ट्रिप है, ठीक है, ये हमारी मिडल स्ट्रिप है, ये भी हमारी मिडल स्ट्रिप है, लेकिन यहाँ पे हमने बारह का पहले लगा दिया था, तो दस का भी हमारे यहाँ पे ऐसे लग जाएगा, ठीक है, दस का भी लग जाएगा, यहाँ पे बारह का भी लग जाएगा। तो यहाँ पे हमारा कुछ इस तरह ये हमारी सारी इन्फोर्समेंट होगी। अब आते हैं देखो इंटीग्रेटेड इन्फोर्समेंट, ये इंटीग्रेटेड इन्फोर्समेंट वो होती है जो हमारी कोलैप्स के लिए बचाती है, जो हमारे एकदम से अग्रेसिव कोलैप्स होता है ना, उसके लिए बचाने के लिए हम थोड़ी सी इन्फोर्समेंट प्रोवाइड करते हैं। और कैसे इन्फोर्समेंट प्रोवाइड करते हैं उसका फॉर्मूला देखो सीधा सीधा है ए एस टी। अब ये फॉर्मूला आपको याद करना है, कोड्स में नहीं कहीं मिलेगा, ठीक है, आपको बुक में देखना पड़ता है, ये सारी चीजें आपको आधी चीजें बुक्स में मिलती हैं। तो यहाँ पे फॉर्मूला है area steel zero point five into W U into L one into L two divide by zero point eight seven F Y, ठीक है, ये सारी चीजें जीरो पॉइंट फाइव इंटू यहाँ पे देखो fifteen point nine four into five point five का स्क्वायर, ठीक है, क्योंकि स्क्वायर हमने यहाँ पे डब्ल्यू यू आपका देखो फैक्टर लोड आया था फिफ्टीन पॉइंट नाइन फोर, ठीक है, टेन पॉइंट कुछ था तो वन पॉइंट फाइव सेवन में मिल था, फिफ्टीन पॉइंट नाइन फोर आया था, तो फाइव पॉइंट फाइव का स्क्वायर क्योंकि एल वन एल टू आपका दोनों इक्वल है, तो यहाँ से आपका क्या into ten S two bar three कर दिया क्योंकि एम एम में करना, तो zero point eight seven F Y हमारा क्या यहाँ पे है फोर वन फाइव, तो यहाँ पे फोर वन फाइव आ जाएगा, तो एरिया ऑफ स्टील आ गया six six seven M M square. तो यहाँ पे हमने क्या करा, इंटीग्रेटेड इन्फोर्समेंट का एरिया ये आ गया, तो इसमें सिर्फ दो या तीन बार ही प्रोवाइड करे होते, ज्यादा नहीं करना होता। Therefore provide two bars of twenty M dia each way, each way दोनों वे पे करना है, इधर भी ऐसे भी, with the length of two L D, with the length of two L D development length जो कि अभी two into eight zero six is equal to one six one two M M passing through the column cage. Column cage मतलब कि अगर मैं आपको यहाँ पे बताऊं, ये तो आपको समझ आ गया ना, कॉलम केज मतलब कि जो यहाँ पे कॉलम होएगा ना, अब इसकी सारी ऐसे रिइंफोर्समेंट होगी, ठीक है, बाहर को आधी निकली होगी सारी ऐसे ऐसे जो कॉलम की यार अंदर की होगी, क्योंकि हम यहाँ पे कॉलम का नहीं कर रहे, कॉलम का मैंने यहाँ पे लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में है, सारे हमने करे हुए हैं। तो कॉलम की रिइंफोर्समेंट ऐसे सारी डलेगी, ठीक है, ऐसे डलेगी हमारी कॉलम की रिइंफोर्समेंट। तो उसमें क्या होएगा कि उसका ये केज बन जाएगा ना, सारा ऐसे केज बन जाएगा, जितने ये बार्स का होएगा ये सारा ऐसे केज। अगर मैं बोलूँ ऊपर से अगर आप देख रहे हो तो समझो, अगर आप ऊपर से देख रहे हो तो एक दो, तीन, चार, पाँच, छह, जितना भी ले लो, ये बीच में ले लो, ऐसे ले लो, ठीक है, समझो एक केज बन गया एक पूरा। अभी मैं ढंग से नहीं कर रहा, ये पूरा केज बन गया, तो इसके बीच में से आपको निकालना है वो सरिया, इसके ऐसे बीच में से निकालना, ठीक है, ये केज होता है, इसको हम केज कह देते हैं, उसके बीच में जो निकलेगा वो passing through the column cage यहाँ पे हमने करना है, जो कि इंटीग्रेटेड इन्फोर्समेंट है। तो दो बार से प्रोवाइड करना है ट्वेंटी एम डाया के, ठीक है। अब देखो, अब ये तो आपके इन्फोर्समेंट के तो आ गई, ठीक है, इमेज, आपको भी कुछ इस तरह ही बनाना है एग्जाम में, लेकिन अगर पास अब टाइम हुआ ना वैसे तो सेक्शन भी इसके साथ बनते हैं, सेक्शन आपकी यहाँ पे स्क्रीन पर आ जाएंगे। देखो सेक्शन मैंने आपको बता दिया, एक कॉलम स्ट्रिप से जा रहा है, एक मीटर स्ट्रिप से जा रहा है, ठीक है, उसमें आपको अच्छे से होएगा। इसमें मैंने आपको अच्छे से देखा कि इसमें ना फॉर्मूला भी बता दिया कि यार इतनी इतनी लेंथ का आपको इतना करना पड़ता है, ठीक है। तो सारी चीजें ना आपको अच्छे से मैंने इसमें बता दी। लेकिन जब आपका एग्जाम होता है तो देखो सबसे पहले आपका ट्राई तो ये होना चाहिए कि ये वाली चीज हो, सबसे पहले आपकी रिइंफोर्समेंट ये वाली हो। अगर आपके पास टाइम बना तो आप सेक्शन बनाओ, नहीं तो मत बनाओ, लेकिन टाइम मत वेस्ट करना, ठीक है। सबसे पहले आपकी वो रिइंफोर्समेंट होनी होनी चाहिए, फिर आप यहाँ पे सेक्शंस पर आना। इतना जरूरी नहीं है सेक्शंस, लेकिन सेक्शन मुझे दिखाना आपके लिए जरूरी है, तो इसलिए मैंने सेक्शंस का आपको दिखा दी यहाँ पे स्क्रीन पर, ठीक है। देखो मैं अगर यहाँ पे भी दिखाता वो भी चीज है, मैंने आपको सीधा स्क्रीन पर दिखा दी और क्लियरिटी भी दिखा दी, ठीक है। ये तो हमारी सारी इन्फोर्समेंट होगी। अब एक हमारे यहाँ पे एक दो हमारे चेक लगे हैं, वो भी हम देख लेते हैं। तो देखो अब आगे हमारा step seven, check for punching shear. देखो एक चीज मैं आपको बताना भूल गया कि जो हम रेनफोर्समेंट निकालते हैं ना, वैसे वो कुछ इस तरह हमारी अप्लाई होती है, ठीक है, कुछ हमारी इस तरह अप्लाई होती है, क्योंकि यार पता क्या होता है कि अगर आप ये चीजें करने बैठोगे ना यहाँ पे तो बहुत ज्यादा टाइम निकल जाएगा, ठीक है। जब आप एडवांस करते हो, एमटेक वगैरह करते हो या फिर प्रैक्टिकल में करते हो, तब आप देखोगे स्लैब हमारे कुछ इस तरह डलते हैं, ठीक है। तो हमारे स्लैब होते हैं कि बेंट अप बार डलते हैं, क्रैंक बार डलते हैं, स्ट्रेट अप बार डलते हैं, वो सारी चीजें कुछ इस तरह डलती है, ठीक है। लेकिन हमें ये चीजें बताने की जरूरत नहीं होती, आप सिंपल जो मैंने आपको बताया था ना, बस सिंपल सीधा सीधा, तो आप वैसे रिइंफोर्समेंट निकालोगे तो वो भी ठीक है, ठीक है। बस अब बस यही चीज रहती थी, ठीक है। पेज नंबर सिक्सटी पर आप देख सकते हैं आराम से। देखो अब आता है चेक फॉर पंचिंग शियर, ठीक है, टू वे चेक हो गया। The critical shear plane is at a distance of d by two from the face of column. तो देखो क्रिटिकल शियर प्लेन क्या होता है, देखो जैसे हमारे ये कॉलम है, ठीक है, इसका शियर प्लेन देखो क्रिटिकल शियर प्लेन क्या होगा, डी बाई टू पर होएगा, तो ये हमारा ये पूरा प्लेन हो जाएगा ये, और ये कितना आएगा डी बाई टू पर होएगा, टू वे है, ठीक है, टू वे तो दोनों साइड से ऐसे हमारे देखो अब ये हो जाएगा डी बाई टू, ठीक है। अब लेकिन अब देखो अब इसमें क्या हो जाता है, पेरीमीटर निकालते हैं हम। देखो पेरीमीटर आपके लिए पहली बार होएगा। देखो अब इसका अगर मैं आपको दिखाऊं तो आप देख सकते हैं कोड में यहाँ पे जब कैलकुलेशन शियर स्ट्रेस है तो यहाँ पे देखोगे फॉर्मूला तो बी नॉट यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है। यहाँ पे normal shear stress in flat slab shall be taken as V by B naught D where V is the shear force due to design load B और बी नॉट यहाँ पे is the periphery of the critical section, D is the effective depth, ठीक है। यहाँ पे बी नॉट हमारा पूरा पेरीमीटर आया था। और देखो इसका फॉर्मूला क्या है, सीधा सीधा फोर ए प्लस डी, ठीक है। अब देखो ये अगर मैं आपको बताऊं कि फॉर्मूला कैसे है, देखो ये हमारा कॉलम, देखो क्रिटिकल सेक्शन है, देखो डी बाई टू इधर से हुआ, डी बाई टू इधर से हुआ, डी बाई टू इधर से, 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 डी बाई टू। तो यहाँ से अगर आप सारा ज्वाइन करोगे तो कुछ ये आया। अब इसका निकालना आपने पेरिफेरी, पूरा इसका पेरीमीटर निकालना, तो कैसे है देखो ये ए, ये है मतलब कि इतना ये ए है, और ये हमारा यहाँ से कितना डी बाई टू और ये भी हमारा डी बाई टू ठीक है, ये भी डी बाई टू और ये, अगर आप इसको ऐड करो तो क्या आएगा A plus D A plus D और चारों साइड्स का करना है तो यहाँ पे फोर से तो यहाँ से ये फॉर्मूला है तो बी नॉट हमारा क्या है फोर ए प्लस डी तो बहुत ही ईजी है, ठीक है, आप सीधा सीधे याद भी कर सकते हो, नहीं तो मैंने आपको बता दिया कुछ इस तरह है। तो देखो अब यहाँ पे फोर ए आपको पता है कॉलम का कितना था जीरो पॉइंट फाइव और डी आपको पता है हमने निकाला था zero point one eight nine zero point one eight effective है, मैंने यहाँ पे कैपिटल डी नहीं लिखा तो यहाँ पे यहाँ पे स्मॉल डी है तो जीरो पॉइंट वन एट नाइन तो यहाँ पे बी नॉट आ गया two point seven five six metre अब इसके अकॉर्डिंग आपको shear force on this plane अब इस प्लेन पे आपको यहाँ पे shear force निकालना तो shear force का ये सीधा सीधा फॉर्मूला आप याद कर सकते हो। तो डब्ल्यू यू ठीक है ब्रैकेट में आपका देखो यहाँ क्या L into L minus A plus D into में ए प्लस डी तो यहाँ पे सिंपल भी लिख सकते हो वैसे L square minus A plus D का स्क्वायर ठीक है। तो यहाँ से आप ये चीज भी निकल सकते थी। तो यहाँ पे देखो 15.94 इंटू एल आपको पता है 5.5 है आपका, तो 5.5 point five into five point five minus zero point six eight nine इनको ऐड कर दिया बस और कुछ नहीं करा, तो zero point six eight nine into zero point six eight nine तो यहाँ से आपका व्यू क्या आएगा four seven four point six kilometre. देखो अब इसके लिए आपको कोई भी रीजनिंग देने की जरूरत नहीं है यहाँ पे कि कैसे आया क्यों आया, ठीक है। वैसे तो आपको पता है मैंने एक चीज बता दी तो इसके लिए आपका आ गया, ठीक है। पंचिंग, पंचिंग का मतलब ऐसे दस ना जाए, ठीक है, यहाँ से ऐसे पंच ना हो जाए, तो इसे हम पंचिंग शेयर भी क्या रहते हैं, इसे वैसे टू वे शेयर हो रहा है, ठीक है। वन वे शेयर हम यहाँ पे इसलिए नहीं निकालेंगे कि वो क्रिटिकल नहीं है यहाँ पे, तो वन वे शेयर यहाँ पे नहीं निकलेगा। जब हमारा ड्रॉप आएगा नेक्स्ट आएगा तो उसमें हम निकाल लेंगे अपना वन वे शेयर भी। तो यहाँ से आपका व्यू आ गया। अब देखो नॉमिनल शियर स्ट्रेस आपका यहाँ पे देखो क्या आएगा, tau V equal to V by B naught into D, तो यहाँ पे आपको दिया हुआ है, ठीक है। नॉमिनल शियर स्ट्रेस आपका V divide by B naught D, तो वी यहाँ पे देखो four seven four point six into ten to power three, क्योंकि हमने न्यूटन में करा, divide by two seven five six, B naught अभी निकाला तो टू पॉइंट सेवन फाइव सिक्स था, हमने एम एम में कर दिया two seven five six into आपको डी पता वन एटी नाइन, तो यहाँ पे टाउ वी आ गया zero point nine one newton पर एम एम स्क्वायर, ठीक है। अब इसका चेक लगेगा कि यार आपको पता चलेगा शेयर रिइंफोर्समेंट प्रोवाइड करनी है या फिर नहीं करनी। तो अब देखो हमारा क्या आता है शियर स्ट्रेंथ, तो के एस इंटू टाउ सी, तो ये जस्ट इसके नेक्स्ट पेज पे दिया था कोड के, तो आप यहाँ पे दे सकते हो। तो ये चीज आपको यहाँ पे बताई हुई है। तो K S zero point five plus beta C but not greater than one, और बी सी यहाँ पे बीटा सी क्या है, B in the ratio of short side to long side of the column और कैपिटल, ठीक है। अब देखो अगर मैं यहाँ पे बताऊं आपको दिया था परमिसिबल शियर स्ट्रेस, तो यहाँ पे कहा है कि when shear force not provided तो calculate shear stress shall not exceed, तो यहाँ से ये एक्सीड नहीं होनी चाहिए, अगर ये एक्सीड होगी तो आपको शेयर रिइंफोर्समेंट यहाँ पे प्रोवाइड करवानी पड़ेगी, ठीक है। तो अगर आप यहाँ पे देखोगे तो के एस आपके बता दिया, तो टाउ सी क्या zero point two five under F C के, ठीक है। Limit state method of design, तो हम यही कर रहे हैं ना, एल एस एम कर रहे हैं, तो लिमिट स्टेट मेथड डिजाइन कर रहे हैं। वर्किंग स्ट्रेस में होता तो जीरो पॉइंट वन सिक्स हो जाता, तो यहाँ पे जीरो पॉइंट टू फाइव, तो यहाँ पे सिंपल सा फॉर्मूला, तो के एस के zero point five plus beta C should be less than one, तो यहाँ पे zero point five divide by zero point five, क्योंकि यहाँ पे लेंथ से डिवाइड करना था, मतलब कि शॉर्ट टू लॉन्ग, तो शॉर्ट टू लॉन्ग है ना यहाँ पे, हाँ साइड टू लॉन्ग साइड, तो लॉन्ग, तो यहाँ से हमारे दोनों इक्वल ही है, तो zero point five by zero point five equal to one आ गया, तो यहाँ पे आपने ऐड कर दो वन पॉइंट फाइव, लेकिन ये वन से ज्यादा नहीं होना चाहिए, तो यहाँ से हमारा क्या आएगा पूरा वन नहीं हो गया, देयरफॉर वन।
अब देखो टाउ सी का zero point two five under root F C के, तो एफ सी की हमारा ट्वेंटी फाइव था, तो यहाँ से हमने मल्टीप्लाई किया तो one point two five newton per M square. तो यहाँ पे के सी टाउ सी हमारा शीयर स्ट्रेंथ पूरी कितनी आएगी, one point two five newton per M square, और ये मोर देन zero point nine one है न्यूटन पर एम एम स्क्वायर। तो यहाँ से हमें पता है hence no need to provide shear reinforcement. क्यों नहीं प्रोवाइड करने की जरूरत, क्योंकि यहाँ पे लिखा हुआ था। देखो यहाँ पे मैंने ये चीज लिखी हुई है, यहाँ पे देखो when shear reinforcement is not provided, तो हमने वही चीज तो कर दी कि इन्होंने कहा था then the calculated shear stress at the critical shall not exceed. तो उन्होंने कहा कि जो हमारी कैलकुलेटेड शीयर स्ट्रेस अभी हमने निकाली थी, हमने जो टाउ भी निकाला था 0.91, तो इन्होंने कहा था कि शीयर रिइंफोर्समेंट जब नहीं प्रोवाइड करोगे तो हमारा ये कम आना चाहिए, ठीक है, इससे तो कम ही आना चाहिए के के एस टाउ सी। तो, तो वही हमारा हुआ, हमने चेक लगा दिया कि हमें दिख गया, तो के एस टाउ सी हमारा बड़ा है और यहाँ पे जो हमने निकाली थी नॉमिनल शीयर स्ट्रेस वो हमारा कम है, तो मतलब कि आपको प्रोवाइड करने की जरूरत नहीं है यहाँ पे शीयर रिइंफोर्समेंट, तो इजी हो गया, ठीक है। नहीं तो शीयर रिइंफोर्समेंट प्रोवाइड करनी पड़ती है, सीरियस प्रोवाइड करने पड़ते हैं, तो वो थोड़ा और लेंथी होता है। लेकिन Flat Slabs में मोस्टली आपको क्वेश्चन में यही आएगा कि यहाँ पे therefore no need to provide shear reinforcement, ठीक है, कि मतलब आपको शीयर रिइंफोर्समेंट प्रोवाइड करने की जरूरत नहीं है। बस यहीं तक था आपका ये पूरा आज का लेक्चर, ठीक है। थोड़ा सा लंबा है, मुझे पता है, 55 टू 1 आवर यहाँ पे लेक्चर हो गया, लेकिन मुझे पता है क्योंकि मैंने आज का जो टाइम इन्वेस्ट करा है ये मेरे नेक्स्ट लेक्चर्स में काम आएगा, ठीक है। नेक्स्ट लेक्चर्स बहुत कम हो जाएंगे, वो thirty to thirty minute, thirty to thirty five minutes की रह जाएंगे, ठीक है। ये था आज का पूरा हमारा लेक्चर। तो ये था आज का हमारा पूरा lecture design of flat slab. तो हमने टाइप 1 करा है फ्लैट प्लेट, ये टाइप्स मैं अपनी तरफ से कर रहा हूँ, वैसे ऐसे कोई टाइप्स नहीं होती। तो फ्लैट प्लेट और टाइप 2 हमारे यहाँ पे ड्रॉप के लिए आएगा और टाइप 3 हमारा ड्रॉप और कॉलम हेड के लिए आएगा, ठीक है। 2-3 दिनों में मैं ये वाला लेक्चर भी अपलोड कर दूंगा। और ये था आज का पूरा design of flat slab. मेरे ख्याल से देखो मैंने थोड़ा टाइम ज्यादा लिया है क्योंकि मुझे पता है कि ये पहला लेक्चर था और आपको समझाना बहुत इंपॉर्टेंट था, क्योंकि ये आपके पूरा एक नया कंसेप्ट था सारा, फिर नया कंसेप्ट था, तो इसलिए बहुत ही अच्छे से मैंने समझाया, तभी 1 घंटा लग गया। अब इसके बाद जो हमारे टाइप 2 और टाइप 3 होंगे इनमें कम लगेगा। तो अगर आपको लेक्चर अच्छा लगा तो प्लीज लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना और हमारे चैनल Civil Inside को जरूर सब्सक्राइब करना। Thank you for watching.